हमने पिछली क्लास में कैश फ्लो मेथड सीख रहे थे और आज मैं कहता हूं तो कैश फ्लो की बड़ी इंपॉर्टेंट क्लास है। <laughs> आज कैश फ्लो की बड़ी इंपॉर्टेंट क्लास है। आज हम कैश फ्लो में अपना तीसरा मेथड सीखेंगे जिस पर बेस्ड हमारे मुख्य क्वेश्चंस बेस्ड हैं। हालांकि आज हम कुछ ज्यादा क्वेश्चंस करने में इंटरेस्टेड नहीं रहेंगे, आज अपना सिर्फ कॉन्सेप्ट जानेंगे। आज हम कॉन्सेप्ट करेंगे, कुछ एक आधा क्वेश्चन साथ में अटेम्प्ट करेंगे। फिर आने वाली क्लासेस के अंदर हम लोग क्वेश्चंस पर जोर देंगे, जहां पर अपने सारे के सारे कॉन्सेप्ट जो मैंने बताया आपको, इन सब पर बेस्ड हम बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे। क्या आप लोग तैयार हैं? हाँ सर, हम बिल्कुल तैयार हैं। तो फटाफट से बातचीत बंद कर देंगे। अजमेर सबसे आखिरी के अंदर, अच्छा कोऑर्डिनेटर जी हैं जी वो, अच्छा चलो भाई चलो, बातचीत कर दो बंद। और आज हम कैश फ्लो का तीसरा मुद्दा स्टार्ट करने जा रहे हैं। हाथ नीचे। cash flow statement का हम लोग डिस्कस कर रहे हैं अपने पास। आज तीसरा और एक्सटेंसिव सोचने वाला काम है। मैं तकरीबन तकरीबन ब्रेक तक आपसे बड़ी उम्मीदें करूंगा कि आप बिल्कुल कंसंट्रेशन बनाए रखेंगे 3:30 तक। बहुत इंपॉर्टेंट है बात को समझ लेना, क्योंकि जो मैं बातें बताने जा रहा हूं अगर आप समझ लेंगे तो आपको रटने की चीजें खत्म हो जाएंगी, फिर रटना नहीं पड़ेगा, फिर समझ में आ जाएगी। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं और आप जरूर समझना पसंद करेंगे बजाय इसके कि आप रटें। इसलिए बिल्कुल अभी कोई फालतू की मैं क्वेरीज नहीं लूंगा, अभी मैं कोई भी बीच में चर्चा नहीं करूंगा। लेक टाउन जो ये आप आप करे जा रहे हैं कुछ नहीं, हावड़ा ये जो ग्रीटिंग भेज रहे हैं सारे ग्रीटिंग वापस, सिर्फ इधर ध्यान दो। कैश फ्लो का तीसरा पार्ट, मैंने सबसे पहला पार्ट बताया था, कैश अकाउंट जमा बैंक अकाउंट जमा शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट अकाउंट, इन तीनों को जोड़कर हम cash flow statement बना सकते हैं। ये हमने सबसे फर्स्ट क्लास में आपको बताया था।
मैंने कहा था इन तीनों को जोड़ दो और क्या बन जाती है कैश फ्लो। इसमें से कुछ कॉमन चीजें काट देते थे, आपको याद है ना, कुछ चीजें कट जाती थी और जो बच जाता था वही cash flow statement होती थी। फिर मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि दो बैलेंस शीट्स और एक प्रॉफिट एंड लॉस दिया हो तो हम इनसे अपने पास ऑल अकाउंट्स बनाते थे। वो बात दूसरे की कई खाते आप अपने पास स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर निकाल सकते थे, लेकिन यहां पर आप सारे के सारे अकाउंट्स बनाते थे। एक अकाउंट के अलावा कौन सा अकाउंट नहीं बनाते थे? कैश, बैंक और शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स, इनका खाता छोड़कर बाकी सभी खाते बनाते थे। उन खातों में बैंक का या कैश का बैलेंस ढूंढते थे और उससे cash flow statement बनाते थे। This was our second discussion, जो कि ये चर्चा थी, ये हमारे पास थोड़ी सी हल्की चर्चा थी, तो ये थोड़ी सी भारी चर्चा थी। हमने इसी में आपको बड़े सारे अकाउंट्स बनाने भी सिखाए थे, जैसे कि हमने आपको इसमें मुख्य रूप में सिखाया cash account, sorry fixed assets account कैसे बनता है। हमने फिक्स्ड एसेट्स अकाउंट का ग्रॉस नेट सिखाया। हमने आपको बताया इसके अंदर बाकी के इन्वेस्टमेंट्स अकाउंट कैसे बनता है। हमने बताया इसके अंदर स्टॉक अकाउंट कैसे बनता है, डेटर अकाउंट कैसे बनता है, क्रेडिटर अकाउंट कैसे बनता है, प्रपोज्ड डिविडेंड अकाउंट कैसे बनता है, प्रोविजन फॉर टैक्सेशन अकाउंट कैसे बनता है, अनपेड डिविडेंड कैसे बनता है। हमने बड़े सारे खाते बनाए। चिंता मत करें, खाते बनाने की प्रक्रिया अभी चलती रहेगी, अभी और भी खाते बनते रहेंगे। और मैंने अब आपके साथ तीसरी चर्चा स्टार्ट करनी है। मेरी किताब में इस पर दो क्वेश्चन या शायद तीन क्वेश्चन थे, इसके ऊपर तीन क्वेश्चन थे, तो इस पर सिर्फ दो ही क्वेश्चन थे। हमने अपने पास ये तीनों क्वेश्चंस भी किए, दोनों क्वेश्चंस भी किए, हमने सफिशिएंट ये काम किया। बैलेंस सभी क्वेश्चंस जो हैं वो हमारे पास दो बैलेंस शीट से कैश फ्लो बनाने के हैं। मैं अब इसकी बात करने जा रहा हूं। अगर 10 में से 8 बार क्वेश्चन आए तो इसी का आने का चांस है। इसका मतलब यह कि I am not saying कि इन्हें छोड़कर चले जाओ, लेकिन I am saying कि इस पर थोड़ी कंसंट्रेशन बरतो, क्योंकि this is going to be very very relevant. Cash flow के अंदर इसके आने की प्रोबेबिलिटी हाई प्रोबेबिलिटी होती है। दो बैलेंस शीट से बिना प्रॉफिट एंड लॉस के हम लोग अपने पास cash flow statement बना सकते हैं। ये कैसे बना सकते हैं, ये मैंने डिस्कशन करना है। इस मेथड को कहा जाता है इनडायरेक्ट मेथड, इसको कहा जाता है इनडायरेक्ट मेथड। और जो ये तरीका था इसको हम डायरेक्ट मेथड बोलते हैं। हालांकि ये क्वेश्चन इस डेटा से इनडायरेक्ट से भी हो सकते हैं। हमने अभी कोई डायरेक्ट और इनडायरेक्ट की ज्यादा चर्चा नहीं करी। हमने कहा this method is definitely direct, this method is indirect and these questions can be called direct and indirect. हम बाद में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट की चर्चा करेंगे।
हम आपके साथ अब जो चर्चा करने जा रहे हैं, मैं आपके सामने पहले इसी के लिए, इसी पॉइंट को रखने के लिए मैं आपके सामने इसी मेथड से स्टार्ट करूंगा, मैं इसी चीज से स्टार्ट करूंगा और आप इस चीज से जो काम करेंगे मैं उसी के अंदर कुछ रिसर्च करना शुरू कर दूंगा। मैं अपने पास इस मेथड में कुछ रिसर्च करूंगा और जो रिसर्च करके निकल कर आएगा वो ये वाला मेथड निकल कर आएगा। इसका नाम होगा इनडायरेक्ट मेथड। आइए मेरे साथ साथ हम जरा फटाफट से अपनी चर्चा स्टार्ट करें। मैंने अभी पहले भूमिका बनाई सिर्फ कि आज हम इसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करेंगे। जो हम इस पर कॉन्सेंट्रेट करेंगे वही चीज आपको आगे तक मदद करेगी। आइए साहब मेरे साथ साथ जरा यहां पर हम लिखना स्टार्ट करते हैं cash flow statement. तो यहां पर लिखेंगे शायद नंबर थर्ड, हमने पहला नंबर दिया था कैश फ्लो फ्रॉम, हमने कहा था cash flow from cash account bank account, दूसरा लिखा था cash flow from to balance sheet profit and loss, और अब लिख रहे हैं cash flow statement from to balance sheets only. Most important, ये चर्चा हमारी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गई। लो जी, सबसे पहले हम अपना ये मेथड जनरेट करेंगे, हम रटेंगे नहीं, हम आपके साथ एक सवाल लेंगे, उससे ये निकालेंगे ये क्या चीज है, हम ये कॉन्सेप्ट को तैयार करेंगे। एग्जाम्पल, सर ये क्या है? मैंने कहा प्रॉफिट एंड लॉस। हद हो गई sir, starting he profit and loss से, जबकि आप कहते हैं कि इसमें प्रॉफिट एंड लॉस चाहिए ही नहीं, यही तो बताना है। ये आ गया जी बाय सेल्स 10 लाख रुपए। फिर मैंने उसमें कहा to cost of goods sold, कितने रुपए आ गया, मान लो 3 लाख रुपए। टू जीपी, जीपी आ गया 7 lakh rupees, by GP 7 lakh rupees, by profit on sale of assets 20,000, to operating expenses, to operating expenses 2 lakh, to net profit 5,20,000, to net profit 5,20,000। Siliguri पूछ रहे हैं क्या ये कॉपी करना है? हाँ भाई हाँ, ये कॉपी करना है। और सिलीगुड़ी ये भी देखा जाएगा कि पहले कौन कॉपी करता है, इसलिए सिलीगुड़ी मुकाबला चालू है। हाँ सर, हम पक्का पक्का इस मुकाबले में भाग लेंगे। Opening and closing balances, फिक्स्ड एसेट्स 2 लाख और 3,50,000। फिर उसके बाद लिखें डेटर्स रुपीज 1 लाख और रुपीज 1,20,000 या 1,80,000। स्टॉक है रुपीज 40,000 और 1 लाख। क्रेडिटर्स हैं rupees 50,000, 40,000। Profit and loss account का बैलेंस है 6 lakhs 11,20,000। नीचे लिखा है one plant whose book value was rupees 70,000 sold for rupees 90,000. Prepare relevant part of cash flow statement. बेटे कैश फ्लो टैली तो करेगी नहीं इस सवाल में, क्योंकि मैंने बैलेंस शीट टैली करा के नहीं दिया। मैंने आपको केवल और केवल जो डेटा दिया है उसके हिसाब से जितनी कैश फ्लो हम बना सकते हैं वो बनाएंगे। तो देखना यह है कौन करता है सबसे पहले। सिलीगुड़ी, पटना, गुवाहाटी, जोधपुर, चंडीगढ़ ने लिख लिया है, लेकिन घबराए नहीं, मुझे जल्दी नहीं है। धनबाद, हाँ हावड़ा में बिल्कुल आराम से काम करना चाहता हूं बेटे, कोई जल्दी नहीं है। क्या मुझे कोई जल्दी है? सूरत बेटे मैं सिर्फ रेलेवेंट पार्ट बनाया है, असल में मैंने एक एरिया पर फोकस करना है, इसलिए मैं इसकी तैयारी कर रहा हूं। चलते जाओ, चलते जाओ, चलते जाओ, चलते जाओ। चलो जी, ध्यान से मेरे साथ साथ हम कैश फ्लो बनाएंगे इसकी। तो ये लीजिए सॉल्यूशन, ये लीजिए सॉल्यूशन। सब बच्चे मेरे से आगे नहीं चलेंगे, बिल्कुल मेरे बराबर चलेंगे। बातें करेंगे नहीं, आगे चलेंगे नहीं, तो मेरी बातें ही सुनेंगे बस। सिर्फ आपसे 1.5 घंटा मांगा बेटे, परमानेंट जीवन से कैश फ्लो की समस्या खत्म हो जाएगी। आइए इस एग्जाम्पल से हम इनडायरेक्ट मेथड, डायरेक्ट मेथड सबका नामकरण निकालेंगे। पेट में से आवाज आएगी कि हाँ ये ऐसा होना चाहिए। जरा मेरे साथ साथ ये बताएं। चलो आप कुछ नहीं बताएं, मैं ही बताता हूं।
कैश फ्लो बनाने के लिए मैंने आपसे कहा था, यहां पर छोटी जगह में काम कर लेता हूं। मैंने आपसे कहा था कैश फ्लो बनाने के लिए हम अकाउंट्स बनाते हैं, हम बड़े सारे अकाउंट्स बनाते हैं और अकाउंट्स बनाकर कैश फ्लो बना सकते हैं। अकाउंट्स में देखो साहब, ये मेरे पास अकाउंट्स की जानकारी है, जितने अकाउंट्स हैं मैं वो सब खाते बना रहा हूं। ये लीजिए, आप मेरे साथ साथ लिखेंगे भी और सोचेंगे भी कि भाई मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था साहब, कैश फ्लो जो है सभी खातों से बनाई जा सकती है। तो सभी खातों को मैं जब बनाता हूं तो मेरे पास क्या निकल कर आ गया, बैलेंस बीडी और बैलेंस सीडी, वो कितना है 3,50,000। हमने अपने पास पहले सिखा रखे आपको कि हम कैश फ्लो बना सकते हैं थ्रू न्यूमरस अकाउंट्स, हम बड़े सारे अकाउंट से कैश फ्लो बना सकते हैं। मैंने बैलेंस बीडी सीडी लिख दिया। इसके अलावा डेटर्स अकाउंट, डेटर्स अकाउंट का भी बैलेंस बीडी सीडी लिखते हैं 1 लाख रुपीस और डेटर्स का बैलेंस सीडी 1,80,000 रुपीस। स्टॉक का भी बैलेंस लिखते हैं, स्टॉक का बैलेंस बीडी कितना है 40,000 रुपए और सीडी कितना है 1 लाख रुपए। मैंने स्टॉक का भी बैलेंस बीडी सीडी लिख दिया। Very very good. Stock के साथ संबंध है क्रेडिटर्स का, मैंने क्रेडिटर्स का भी बैलेंस बीडी सीडी लिख दिया 50,000 और सीडी 40,000। हमने आपको बता रखा है साहब, हम बड़े सारे अकाउंट्स के साथ कैश फ्लो बना सकते हैं। गंगानगर सब सेस वैस चल रहे हैं बेटे, इसलिए बार बार सेस की चिंताएं छोड़ो। सेस का करना क्या है तुमने, P&L account 6 lakh रुपए और 11,20,000 रुपीस। लो भाई, मैं इनसे बनाऊंगा अपनी कैश फ्लो, इनसे बनाऊंगा अपनी cash flow statement. सब बच्चे मुझे बताएं, अभी तक मैंने वही किया है जो कि आपको सिखाया था। मैंने इसमें रत्ती भर भी बदलाव नहीं किया। मैंने एक बार भी नहीं कहा कि इसको साहब चेंज कर दो। मैंने सिंपली कहा, मैंने कहा साहब पिछली क्लास में बताया था, सब खाते खोले और कैश फ्लो बनाए। इसलिए सब बच्चे, कई बच्चे क्वेरी आती थी 2-4 दिन से लगातार, सर इनडायरेक्ट मेथड क्या है, डायरेक्ट मेथड क्या है। अगर जानना चाहते हो तो बस सब सुनते जाओ, क्योंकि इसकी कोई परिभाषा नहीं है इनडायरेक्ट मेथड की। ये एक फीलिंग है कि ये इनडायरेक्ट मेथड कैसे आएगा। इसलिए सब बच्चे यहां ध्यान दें। मैंने ये काम कर दिया खाते बनाने के लिए, मैंने ये सब तो लिख दिया। सेल्स, फटाफट से बताओ सेल्स कहां पर डालेंगे। सेल्स फटाफट से बताओ सेल्स कहां डालेंगे, फटाफट से बताओ सेल्स कहां डालेंगे। सर सेल्स डालेंगे डेटर्स अकाउंट में, नीले पेन से टू सेल्स 10 लाख।
बल्कि सेल संबंधित और कुछ नहीं तो डिफरेंस आ गया लाल पेन से बाय। अरे कैसा घटिया लाल पेन है यार, बढ़िया नहीं है ये। बाय बैंक कितना अमाउंट है? नहीं खान नहीं, चेंज कराओ इसको। अच्छा चलो, बाय बैंक कितना हो गया? 11 माइनस 180 तो 9,20,000, 9,20,000, 9,20,000, ये हो गया बाय बैंक। और देखते हैं जरा फटाफट से मुझे बताओ, इसके बाद इधर आइए, cost of goods sold, cost of goods sold किधर जाएगा? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड इधर आ गया by cost of goods sold. अगर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हमारे पास 3 लाख है तो परचेज का बैलेंस निकल आया। तो फटाफट से मुझे परचेज बताइए कि हमारे पास परचेज का बैलेंस कितना आ गया। खान कैलकुलेटर नहीं है यहाँ पर। परचेज का बैलेंस आ गया साहब, भोपाल कह रहे हैं 3,60,000, 3,60,000। परचेज भी मैंने निकाल दी। अब मुझे बताइए परचेज कहां चली गई? परचेज चली गई यहां पर, बाय परचेज 3,60,000। डिफरेंस निकाल लीजिए अपने पास टू बैंक, टू बैंक। बताओ फटाफट से कितना हो गया? 4,10,000 माइनस 40,000 कितना आ जाएगा ये? 3,70,000। धन्यवाद जोधपुर, 3,70,000। चलो जी, ये भी मैंने काम कर लिया है। और देखते हैं साहब, आप मेरे साथ साथ चल रहे हैं, मैंने अपने पास यहां तक का काम कर लिया है और उसके बाद मैं चलता हूं आगे। जीपी का मेरा कोई लेना देना नहीं, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, ऑपरेटिंग खर्चे इन अकाउंट्स में कहीं पर आएंगे नहीं। Net profit 5,20,000 by net profit 5,20,000, ये भी लिख दिया हमने, नेट प्रॉफिट, धन्यवाद, नेट प्रॉफिट भी लिख दिया। Profit on sale of asset है तो साहब एसेट अकाउंट ये रहा, टू P&L ₹20,000। साहब डबल एंट्री है, मैं तो डबल एंट्री पूरी करा रहा हूं। अगर आप ध्यान से देखें तो सेल इसके अंदर क्रेडिट, इसमें डेबिट, कॉस्ट ऑफ सोल्ड इसमें डेबिट, इसमें क्रेडिट, जीपी यहां डेबिट, यहां क्रेडिट, नेट प्रॉफिट यहां डेबिट, यहां क्रेडिट, प्रॉफिट ऑन सेल यहां क्रेडिट, यहां डेबिट, कहां गया, यहां डेबिट। सीधी सीधी बात है, डबल एंट्री चल रही है, मैं एक भी चीज छोड़ूंगा नहीं साहब। हालांकि मेरे पास इसको मैंने कहीं लिखा नहीं है, इसको मैंने कहीं लिखा नहीं है, बाद में देखेंगे इसको। नीचे लिखा है एक प्लांट जिसकी बुक वैल्यू 70,000 थी, हमने 90,000 का बेच दिया, बाय बैंक हमने एक प्लांट बेच दिया 90,000 रुपए का, अपने आप प्रॉफिट ऑन सेल पहले से ही आ रहा है। यहां पर मुझे बताएं इसके अंदर परचेज का बैलेंस निकल सकता है टू बैंक, परचेज कितनी हो गई? परचेज हो गई हमारे पास, जोधपुर कह रहे हैं 2 लाख रुपीज, लेकिन सिलीगुड़ी 220 कह रहे हैं, कानपुर भी 220 कह रहे हैं, 2,20,000 रुपीज। ये हमने अपने पास परचेजेस निकाल दी कि इतना इतना परचेज है। साहब यही आपको सिखाया था, अभी तक मैंने कुछ भी नया नहीं करा। और अगर आपको याद हो तो मैंने ये भी जो कराया था तो मैंने समझाया था, हम केवल और केवल कैश का फ्लो ढूंढते हैं, हम केवल और केवल कैश का फ्लो ढूंढते हैं। और कैश का फ्लो ढूंढते कैसे हैं? हम लोग अकाउंट्स बना बनाकर कैश का फ्लो निकालते हैं। तो ये हमने अपने पास कैश का फ्लो निकाल लिया। आइए इसके बाद हम आगे चले। अब जरा फटाफट से इसकी कैश फ्लो बनाते हैं। भाई नेट प्रॉफिट वाला अकाउंट भी टैली कर गया, तो आइए cash flow statement में जरा फ्लोज निकालें। मुझे फटाफट से फ्लो बताना साहब, मैं कुछ चेंज कर ही नहीं रहा। मैं चेंज करूं तो मुझे कहना कि सर आपने गलत कर दिया, मैं चेंज करूंगा ही नहीं, मैं सिर्फ इसी का मंथन करूंगा, मैं इसे मसलता जाऊंगा और जो निकल कर आएगा बाहर वो दूसरा मेथड हो जाएगा। हम कुछ नया करेंगे ही नहीं। आइए मेरे साथ साथ CFOA, अब जरा फटाफट से CFOA की बात करेंगे। भोपाल बेटे इस सवाल में डेप्रिसिएशन की जानकारी नहीं थी, इसलिए मैंने डेप्रिसिएशन को लिखा ही नहीं। There is no depreciation Bhopal, क्योंकि मैंने सिलेक्टेड सा क्वेश्चन लिया खाली इसके अंदर। हाँ जी, लेखता हूं, जरा ध्यान दें। CFOA, तो सबसे पहले मैं अपने पास बात करता हूं, यहां पर बैंक वाली आइटम क्या है? ये तो भाई फिक्स्ड एसेट्स कौन सी वाली एक्टिविटी है? CFIA, तो ये आ गया सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट्स, वो कितने का आ गया? 90,000। Purchase of fixed assets, purchase of fixed assets 2,20,000। जो जो फ्लोज आपको मालूम है वही लिख रहा हूं। डेटर के अंदर भी फ्लो निकला था, आइए मेरे साथ साथ, डेटर में भी फ्लो निकला था, वो कहां पर आ गया? Collection from debtor. Collection from debtor कितना था? 9,20,000। और स्टॉक में से कोई फ्लो नहीं निकला था, क्रेडिटर्स में फ्लो निकला था, वो क्या था? Payment to creditors, payment to creditors, वो कितना था? 3,70,000। Payment to creditor 3,70,000। फिर उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस में फ्लो नहीं निकला था, एक आइटम यहां की बची हुई थी, ऑपरेटिंग खर्चे यहां के बचे हुए थे। ऑपरेटिंग खर्चों को मैंने लिखा payment of operating expenses.
मैंने लिखा 2 लाख रुपए और अब आप देख सकते हैं कि मेरे पास OA कितना आएगा और IA कितना आएगा। मैं पूरा सवाल तो कर नहीं ना, जितना जितना OA आ रहा है वही लिख रहा हूं अपने पास। 9,20,000 माइनस 3,70,000 माइनस 2 लाख, 3,50,000, 3,50,000। और दूसरे वाले में आ रहा है हमारे पास इन्वेस्टिंग में जोधपुर बता रहे हैं माइनस 1,30,000, माइनस 1,30,000। मैंने एक भी चीज बदली नहीं है, मैंने एक भी चीज बदली नहीं है। खान जूम आउट रखना। मैं अब इसी सवाल का आंसर दोबारा से सोचना चाहता हूं। मैं चाहता हूं साहब कि इसी का आंसर दोबारा से निकाल कर देखा जाए। जब मैं इसी का आंसर दोबारा निकालना चाहता हूं तो मैं एक काम करता हूं, मैंने इसी का आंसर दोबारा निकाला। सब बच्चे यहां ध्यान देंगे। मैंने इस प्रॉफिट एंड लॉस को देखना बंद कर दिया। मैं इस प्रॉफिट एंड लॉस के बगैर सिर्फ यहां से आंसर निकाल कर दिखाऊंगा। मैं आपको सिर्फ इतनी बातों से ही आंसर निकाल कर दिखाऊंगा कि भाई इससे आंसर निकाल कर देख लेते हैं, इससे भी आंसर देखते हैं निकल सकता है कि नहीं निकल सकता। मैं अपने पास इस अप्रोच से काम करने जा रहा हूं। अब मैं इस अप्रोच से आंसर निकालता हूं, सब बच्चे ध्यान दें मैं क्या कर रहा हूं। देखो मैंने सबसे पहले क्या किया, मैंने कहा जी फिक्स्ड एसेट्स अकाउंट बनाओ। आप इसे नोट कर सकते हैं। मैंने फिक्स्ड एसेट्स अकाउंट का बैलेंस लिखा, BD 2 lakh और CD 3,50,000। लेकिन मैंने डेटर्स अकाउंट, स्टॉक अकाउंट और क्रेडिटर्स अकाउंट इसे बनाने से मना कर दिया। मैंने कहा इन्हें मैं नहीं बनाऊंगा, सब बातें बाद में बताऊंगा कि इसे क्यों नहीं बनाया। यही समझाऊंगा कि मैं बाद में कि ये खाते मैंने बनाने से मना कर दिया। उसके बाद मैंने खाता बनाया प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट्स, जिसका बीडी सीडी कितना था 6 लाख रुपए और बैलेंस सीडी था 11,20,000। मैंने अपने पास, खान जूम आउट कर लो जरा एक बार, देखो साहब देखो, मैंने फिक्स्ड एसेट्स का ये अकाउंट बना दिया, डेटर्स अकाउंट नहीं बनाया, स्टॉक अकाउंट नहीं बनाया, क्रेडिटर्स अकाउंट नहीं बनाया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना दिया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना दिया। अब मैंने उसके बाद इस एडजस्टमेंट को भी लिखा, जो ये एडजस्टमेंट थी, इसको भी जरा डालकर देखते हैं। देखना बेटे कैसे आंसर बदलता है। मैं बिना प्रॉफिट लॉस के आंसर बताऊंगा, फिर इसका एनालिसिस करूंगा ये आंसर क्यों निकल कर आता है, और फिर बताऊंगा ये डायरेक्ट मेथड है और ये इनडायरेक्ट मेथड है। तो मैं अल्टीमेटली दोनों मेथड आपके सामने पैरेलल खड़े करने का प्रयास करूंगा। तो देखिए मैंने प्रॉफिट लॉस को देखने से मना कर रखा है। One plant whose book value was 70,000 was sold. तो लो जी, एकमात्र एडजस्टमेंट जो मेरे पास है वो कौन, अरे कहां गया, बाय बैंक, मैंने इसे बेच दिया, कितने का बेच दिया? फॉर रुपीज 90,000, और यहां पर आ गया जी प्रॉफिट ऑन सेल 20,000। और मेरे सवाल में कोई एडजस्टमेंट थी ही नहीं, इसलिए मैंने डिफरेंस निकाल दिया, इसका तो डिफरेंस निकाल दिया टू बैंक। कितना डिफरेंस आ गया जी टू बैंक? ये मेरे पास आ गया 350 90 2,20,000। ये मेरे पास आंसर आ गया 2,20,000। और ये मेरे पास नेट प्रॉफिट की बैलेंसिंग फिगर आ गई। This is my net profit balancing figure. पिछली बार ये प्रॉफिट बैलेंसिंग फिगर नहीं निकली थी, पिछली बार मैंने इसको प्रॉफिट एंड लॉस से लिखा था, लेकिन अब की बार चूंकि मैंने प्रॉफिट लॉस देखने से ही मना कर दिया आपको, मैंने कहा जी उसको देखते हैं नेट प्रॉफिट कितना आता है, वो आ गया 5,20,000। मैं ये एज्यूम करूंगा, आप सब बच्चे एज्यूम करेंगे कि ये जो प्रॉफिट हुआ है ये बैंक में हुआ है। हम ये एज्यूम करेंगे कि ये प्रॉफिट नगद हुआ है। प्रॉफिट नगद हुआ मतलब इसका पैसा जेब में आया है। ये नहीं कि जैसे जरा मुझे बताइए, मैं अपने पास किसी भी अकाउंट में, प्लांट अकाउंट में जब यहां लिखता हूं बाय बैंक, इसका मतलब क्या होता है कि पैसा आया है। जब आप अल्टीमेटली किसी चीज को यहां क्रेडिट करें मतलब डेबिट हो गया ना वो चीज, क्योंकि ये खाता क्रेडिट हुआ है तो डेबिट कुछ हुआ होगा। मैंने आपसे कहा प्लीज एज्यूम कि ये मेरा प्रॉफिट है, बस मैं कहूं तो लिख भी दूं, please assume that this is bank profits, मतलब net profit is wholly in cash. मान लो नेट प्रॉफिट सारा का सारा नगद हुआ है, रुपए कमाए हैं। ये लीजिए, अब मैं इसका आंसर निकाल कर दिखाता हूं। देखिए मैंने तीन खाते नहीं बनाए और मैंने इसके अंदर एक एजम्पशन लगाई। मैं बना रहा हूं CFOA CFIA। सबसे पहले तो ये 90,000 को लिखा मैंने, sale of plant. Sale of plant कितने का आ गया? 90,000। दूसरा मैंने लिखा purchase of plant. Purchase of plant कितने रुपए है? परचेज ऑफ प्लांट 2,20,000 रुपए। Purchase of plant 2,20,000 rupees. ये बैंक लिख दिया, ये बैंक लिख दिया। इसे मैंने एज्यूम कर लिया था कि पैसा बैंक में है, तो मैंने कहा जी प्रॉफिट्स 5,20,000 प्रॉफिट है। मैंने तीन खाते बनाए नहीं और मैंने एज्यूम कर लिया कि सारा का सारा प्रॉफिट बैंक के अंदर आया है। सर इससे तो आपका आंसर आ नहीं रहा है। देखो ना सर, ये वाला पार्ट तो टैली हो गया, IA IA वाला पार्ट तो टैली हो गया, OA 3,50,000 था, आपका आंसर तो 5,20,000 है। वेरी वेरी गुड। मैंने इसमें डाल दिया चेंज इन स्टॉक।
स्टॉक हमारे पास 40,000 से 1 लाख हो गया तो मैंने 60,000 माइनस कर दिया। क्यों कर दिया बाद में बताएंगे। मैंने चेंज इन डेटर, डेटर में कितना चेंज हो गया था 80,000, मैंने कहा ये लो, ये भी माइनस कर दिया। मैंने चेंज इन क्रेडिटर्स भी निकाला, क्रेडिटर्स में चेंज कितना हो गया 10,000 रुपए, ये भी मैंने माइनस कर दिया। आप सर माइनस कर कैसे रहे हैं? छोड़ो, मैंने बिना समझाए किया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, अभी सब समझा रहे हैं। मेरे को मौका चाहिए, मैंने ब्रेक तक का समय मांग रखा आपसे। 1,50,000 कितना अमाउंट निकला है हमारे पास? ये निकल कर आया 3,70,000। इसमें से मैंने माइनस कर दिया profit on sale of assets 20,000 rupees. Sir जोड़ जमा करके आपने निकाल ही लिया आंसर 3,50,000। आंसर आ गया साहब 3,50,000। मैंने अपने पास सिंपली इन चीजों को एडजस्ट किया और मेरे पास वही आंसर आ गया 3,50,000। हालांकि समझ में कुछ आया नहीं, अभी समझा रहे हैं बेटे, अभी समझा रहे हैं। अब इसको रीड करेंगे हम लोग तो तब समझ में आएगा। जब मैंने ये टेढ़ा तरीका लगाया, ये है टेढ़ा तरीका और ये था सीधा तरीका। सीधे तरीकों को नाम दिया हमने डायरेक्ट, और ये पता नहीं क्या अजीब सा टेढ़ा तरीका दिया, इसका नाम रखा मैंने इनडायरेक्ट। तो हमारे पास cash flow statement का सिर्फ और सिर्फ ऑपरेटिंग वाला पार्ट, सिर्फ इतने पार्ट को सीधा निकाल सकते हो या इतने पार्ट को टेढ़ा निकाल सकते हो। ये सीधा टेढ़ा ही डायरेक्ट मेथड और इनडायरेक्ट मेथड होता है। इन्वेस्टिंग में कोई फर्क नहीं पड़ता, इन्वेस्टिंग में कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क किसमें पड़ता है? सिर्फ यहां पर। सर लेकिन ये तो बताओ कि सर ये आया कैसे, आंसर कैसे आया? यही तो समझाना है कि आंसर कैसे आया। जरा जूम आउट रखना खां साहब, हाँ पूरा बोर्ड दिखाना। आप लोग कॉपी नहीं करेंगे, मैं बताना चाहता हूं ये मैंने क्या किया। रीड करूंगा इसको मैं, आप मेरे साथ साथ सिर्फ रीड करेंगे। एक बात बताओ, जो आपका डायरेक्ट मेथड था, जो ये वाला मेथड था, खान छेड़ना नहीं, ठीक है, जो ये डायरेक्ट मेथड था इसी को मैं यहां कॉपी कर रहा हूं, कर दूं कोई दिक्कत तो नहीं है। मैं इसी चीज को कॉपी कर रहा हूं। Collection from debtors, collection from debtor 920, फिर उसके बाद पेमेंट ऑफ एक्सपेंसेस 3,70,000, फिर उसके बाद पेमेंट ऑफ ऑफिस एक्सपेंसेस या जो भी ऑफ एक्सपेंसेस थे 2 लाख, ये आपका आंसर आया था 3,50,000। आप सहमत हैं इसके अंदर? मैंने वही चीज को, उसी चीज को कॉपी कर दिया। मैंने कहा साहब जरा एक बार हम कॉपी कर लेते हैं, उसी चीज को थोड़ा बड़ा बड़ा लिख दिया मैंने, इसमें किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये बताइए 9,20,000 आपने कैसे निकाला था? सर 9,20,000 हमने कैसे निकाला था? ये हमने सर डेटर्स अकाउंट से निकाला था। मैं उम्मीद करता हूं आपको याद है। कलेक्शन फ्रॉम डेटर आपने कहां से निकाली थी? डेटर अकाउंट से। जरा देखते हैं डेटर अकाउंट में आपने क्या किया था। ये डेटर अकाउंट है। सेल्स में 1 लाख रुपए जोड़े थे, 1.80 घटाए थे। सेल्स में 1 लाख रुपए जोड़े थे, 1,80,000 घटाए थे। आपका आंसर आया था 9,20,000। एग्रीड। मैं इसको थोड़ा अभी देखने में आपको दिक्कत हो रही है, लेकिन आप मेरी अप्रोच को देखें। मैं वहां से कॉपी कर रहा हूं। मैंने कहा जी ये 10 लाख में 1 लाख को जोड़ा, 1.80 को घटाया, ये बैलेंस निकाल दिया 9,80,000। फिर उसके बाद पेमेंट ऑफ एक्सपेंसेस की बात करते हैं। ये क्रेडिटर्स का था, पेमेंट टू क्रेडिटर्स था, पेमेंट टू क्रेडिटर्स। क्रेडिटर्स की पेमेंट आपने कैसे निकाली थी? आपने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में 1 लाख का स्टॉक जोड़ा था। आपने नीला पेन, आपने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में 1 लाख जोड़ा था, 40,000 घटाया था, तो ये परचेज बन गई थी। याद करिए, क्या मैंने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में, ये देखिए इधर देखिए, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में 1 लाख जोड़ा था, 40,000 घटाया था, तो परचेज आ गई थी। और परचेज में 50,000 जोड़ा था, परचेज में 50,000 जोड़ा था और 40,000 घटाया था, तो मेरे पास क्या निकलाई थी? मेरे पास पेमेंट टू क्रेडिटर्स निकलाई थी। ये हमने क्या किया था? ये हमने 370 को माइनस कर रखा है ना, 920 में से ये माइनस किया था, ये हमने माइनस कर रखा है। मैं आपने जो किया था वही लिखा है। और पेमेंट ऑफ एक्सपेंसेस सवाल में गिवन थे, यानी कि 2 लाख के एक्सपेंसेस सवाल में गिवन थे, ये गिवन थे। खान अब नजदीक आ जाओ, मैंने अपने पास और नजदीक आ जाओ, बस मैंने अपने पास ये कहा है, मैंने कहा साहब आपने सेल्स में ये ओपनिंग और क्लोजिंग डेटर्स एडजस्ट किए, आपने COGS में ये ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक एडजस्ट किया तथा ओपनिंग और क्लोजिंग क्रेडिटर्स एडजस्ट किए, तथा आपने खर्चों को चुपचाप माइनस किया था।
आप पहचानो इसको, ये चीज क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ये क्या चीज रिप्रेजेंट कर रही है? Sale minus cost of goods sold minus 2 lakh. ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है? प्रॉफिट बिफोर, ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है? Profit before profit on sale of plant. क्या इसी बात को मैं ऐसे लिख सकता हूं कि 10 लाख माइनस 5 लाख, ये 5 लाख क्या चीज निकल कर आ गई? This is profit before profit on sale of assets. इसका मतलब profit before sale of asset निकल आया। इसमें मैंने किसे एडजस्ट कर दिया? मैंने इसमें एडजस्ट कर दिए चेंज इन डेटर्स, और वो क्या किए? माइनस 80,000, माइनस 80,000 मैंने कर दिए चेंज इन डेटर्स, मैंने चेंज इन डेटर्स निकाल दिया। फिर मेरे पास आ गया चेंज इन स्टॉक, सब माइनस का साइन आगे लगा हुआ है, change in stock, change in stock कितना हो गया? माइनस 60,000। फिर उसके बाद change in creditors, change in creditors ये कितना हो गया? माइनस 10,000, माइनस 10,000। साहब जरा इसको देखें, क्या आपका आंसर 3,50,000 वो आएगा? क्यों नहीं आएगा? जब मैंने आपने इसे पहले ऐसे टोटल लगाया था, आपने ऐसे टोटल लगाया था, ऐसे टोटल लगाया था, अब मैंने ऐसे टोटल लगाया है, ऐसे टोटल लगाया है, तो आएगा क्यों नहीं आंसर? साहब आप एक्सेल शीट में इस तरह से काम करें या इस तरह से काम करें, कोई फर्क थोड़ा ना पड़ जाएगा इसके अंदर। इसका मतलब इस सवाल के अंदर भी आप पहले इसमें एडजस्टमेंट कर रहे थे, अब आप इस तरह से एडजस्टमेंट कर रहे हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सर ये माइनस कैसे हो गया? देखो ना, आपने पेमेंट टू क्रेडिटर्स जो था इसके आगे माइनस किया था, आपने 920 में से 370 माइनस किया था, मैंने माइनस का सिंबल बाहर लगा दिया, मैंने कहा माइनस का सिंबल बाहर लगा देते हैं, तो 3 लाख के अंदर आपने ये जोड़ा था, ये घटाया था और अल्टीमेटली माइनस किया था, तो मैंने इसका नेट रिजल्ट निकाल दिया। मैंने कहा 3 लाख अलग कर दो और इन दोनों को माइनस सिंबल के साथ बाहर ले आया मैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। This becomes indirect method. यही इनडायरेक्ट मेथड है। जो इनडायरेक्ट मेथड है वो यही है। चेक करिए जरा मेरे साथ साथ, यहां दिखाइए। आपने अपने पास जब यहां 5,20,000 में change in stock, change in debtor, change in creditor ये डाला, तो ऑटोमेटिकली इस प्रॉफिट के अंदर स्टॉक अकाउंट बन गया, डेटर अकाउंट बन गया, क्रेडिटर अकाउंट बन गया, और चूंकि ये प्रॉफिट था, विद प्रॉफिट ऑन सेल मुझे चाहिए था profit before sale of fixed assets, मैंने इसे घटा दिया, हमारा आंसर आना ही था। इसमें कोई जादू थोड़ा ना कर रखे हमने। This is a very normal concept. ये कॉन्सेप्ट कहता है कि हम अपने पास प्रॉफिट से स्टार्ट करेंगे और प्रॉफिट में इन चीजों को एडजस्ट कर देंगे। जरा मुझे एक बात बताइए, आपका दिमाग खुद चलना चाहिए। मैंने इन तीन खातों को यहां क्यों नहीं बनाया? इन तीन खातों को इसलिए नहीं बनाया क्योंकि प्रॉफिट के अंदर जब मैंने इनके ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस डाल दिए तो इनके खाते अपने आप बन गए यहां पर। इसका मतलब इस प्रॉफिट में जब मैंने ओपनिंग क्लोजिंग के बैलेंस डाल दिए तो these are already representing your accounts only, there is no need to prepare accounts. इसका मतलब ये कि मैंने बगैर प्रॉफिट एंड लॉस के और बगैर इन तीन खातों के सवाल करके दिखा दिया। हालांकि अभी कई मुद्दे दिमाग में आ रहे हैं कि सर कौन कौन सा खाता हमको नहीं बनाना चाहिए या क्या क्या नहीं करना चाहिए। मैं इन सब बातों पे रिसर्च बाद में करना चाहता हूं। पहले तो मैं आपको सिर्फ बताना चाह रहा था what is indirect method and why it is called indirect method. ये मेथड उल्टा चलता है, वो मेथड सीधा चलता है। ये मेथड उल्टा कैसे चलता है? ये प्रॉफिट के अंदर जमा घटा करता है। बात सौ में आती। अब आपने सेस लिखना ही बंद कर दिया। अब सब बच्चों ये सेस चल भी रहे हैं क्या, पता करो जरा। यह सब सो गए सारे के सारे नालायक। हाँ आगरा कह रहे हैं सर हम तो जाग रहे हैं, जबलपुर कह रहे हैं हाँ हाँ हम भी, हाँ गुवाहाटी कह रहे हैं सर समझ में आ गई है बात, हाँ चंडीगढ़ भी आ गई है, बठिंडा कह रहे हैं खान आ गया कि नहीं आ गया। हाँ चलो अब मेरी बात अब यहां तक की समझ में आई है। थाने कह रहे हैं समझ में आ गया सर, क्या करें आगे चलो ना। ये चीज है। हम जब ये मेथड लगाते हैं तो इसी को एक और तरीके से बोलूंगा मैं, इसे एक और तरीके से बोलूंगा। अब मेरे साथ साथ हाँ घाटकोपर मैं दोबारा से बोलूंगा, किसी और ढंग से बोलूंगा, आप उससे भी समझ सकते हैं। सब बच्चे मेरी बात को फिर सुनेंगे। अब मैं एक और तरीके से आंसर देने वाला हूं। मैं अपनी बात को आपके सामने समक्ष रखूंगा। घाटकोपर मुंबई आप ज्यादा ध्यान देंगे because आपने कहा है जी थोड़ी दिक्कत है। आइए मेरे साथ साथ ये बताओ कि कोई भी कंपनी, हाँ करनाल मैं बता रहा हूं बेटे, अब देखिए मैं दूसरे ढंग से बता रहा हूं, उससे शायद सौ में आ जाए। सत्य निकेतन आप भी मेरे साथ जरा सुनेंगे।
हाँ, सहारनपुर कह रहे हैं ये तो वही था, दूसरे प्रकार से कर रखा है। हाँ, और कुछ नहीं है। अब मेरी बात, और ये मजे की बात आप लोगों ने 12th में पढ़ रखा है। हाँ, नागपुर बेटे आप भी समझे, हालांकि नागपुर नालायक, इसमें दिक्कत समझ में नहीं आई मुझको अभी तक, इसमें आपको दिक्कत कहां आ रही है? कह रही है हुआ क्या? नागपुर 1 लाख में 10,000 जोड़ा, 5,000 घटाया तो ये वैल्यू आ गई। कितनी वैल्यू आ गई? 1,05,000। नागपुर, मैंने इसके बाद इसमें से माइनस कर दिया 50,000 में 20,000 जोड़ा, 6,000 घटा दिया, ये मेरे पास कितना आंसर आ गया? ये आ गया मेरे पास 50,000 माइनस 20,000 माइनस 6,000 कितना हो जाएगा? 70, 70 माइनस 6, 70 माइनस 6, 64,000। मैंने इसके अंदर 40,000 और माइनस कर दिए, ये आ गए 40,000 माइनस। अब मैं आपसे कह रहा हूं कि अगर मैं ऐसे आंसर निकालता हूं, ऐसे आंसर निकालता हूं तो ये आंसर आता है, तो क्या ऐसे नहीं आंसर आ सकता? क्या ऐसे आंसर नहीं आ सकता कि मैं इसको एक जगह देख लूं, इन दोनों को अलग अलग देख लूं, क्या फर्क पड़ेगा? नागपुर बताइए जरा, बताएं, हावड़ा, नागपुर, सत्य निकेतन, करनाल और घाटकोपर। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि भाई आपने एक्सेल शीट में ऐसे रोज का टोटल लगाओ या आप कॉलम का टोटल लगा लो, उसमें क्या दिक्कत है? अल्टीमेटली ग्रैंड टोटल ऐसे करके भी वही आएगा, ऐसे करके भी वही आएगा, उसमें तो फर्क नहीं पड़ेगा। जब ये फर्क नहीं पड़ेगा तो आप लोग पहले क्या करते थे, सेल्स में ओपनिंग और क्लोजिंग का ये अकाउंट बनाते थे। क्या आप ऐसा नहीं करते थे? जब डेटर अकाउंट बनाते थे, जब मैं डेटर्स अकाउंट बनाऊंगा तो डेटर्स अकाउंट में ऐसा नहीं करते थे क्या? बैलेंस बीडी, फिर यहां सेल्स लिखते थे और फिर यहां क्रेडिट क्लोजिंग बैलेंस लिखते थे तो कैश निकल कर आता था। तो इसको ऐसे नहीं लिखा जा सकता क्या? सेल में इनको जोड़ दो, इसे घटा दो। तो मैंने कहा सेल में इसे जोड़ दो, घटा दो, ये आपने कर रखा है। बस मैंने कहा इसको जो कि सेल है, कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड है और खर्चे हैं, मैंने कहा these can be called as net profits. इन सबको क्या कहा जा सकता है? This can be called as net profit. अगर ये नेट प्रॉफिट है तो फिर इसके बाद this is change in debtor, ये चेंज इन डेटर है और ये चेंज इन स्टॉक या चेंज इन क्रेडिटर है। अगर मैं नेट प्रॉफिट में इन्हें एडजस्ट कर दूं तो मेरा ये आंसर आएगा। सत्य निकेतन बताएं बेटे, आपने जब अपने पास पहले सेल में इसे एडजस्ट करके लिखा था, सीओजीएस में एडजस्ट करके लिखा था, खर्चों को लिखा था, तो मैंने इसको नेट प्रॉफिट बोल के इसमें एडजस्ट कर दिया। अल्टीमेटली बात तो वही की वही है।
मेरठ जी अभी तो आप पहले समझेंगे, मैं जितनी बात बता रहा हूं अभी हम उसके आगे की बातें नहीं करेंगे, एक एक करके बात को समझेंगे। सत्य निकेतन कह रहे हैं जी इस मेथड को लगाने का फायदा क्या? अगर सेम आंसर ही आता है तो लगाने का फायदा क्या? क्योंकि हमारे देश का लॉ है जो कहता है कि हमारे पास जितने भी लिस्टेड कंपनियां हैं, लिस्टेड कंपनियां इससे जो इनडायरेक्ट मेथड है इससे कैश फ्लो बनाएंगी। लिस्टेड कंपनियां इनडायरेक्ट मेथड से कैश फ्लो बनाएंगी। इसका मतलब I am bound by the law. और डायरेक्ट मेथड कम कंपनियां फॉलो करती हैं, बट वो भी अल्टीमेट मेथड है, वो कम कंपनियां चलाती हैं, वो इंश्योरेंस कंपनियां फॉलो करती हैं। इसलिए मुझे वो सिखाना था, क्योंकि डायरेक्ट मेथड से ही इनडायरेक्ट मेथड जन्मा है, क्योंकि माना जाता है indirect method is better to be understood by the share holders. Bikaner बेटे अगर क्लास अभी स्टार्ट हुई है तो आप अभी इंतजार करेंगे, हम बाद में आपके लिए रिप्ले करा सकते हैं। नागपुर और घाटकोपर कह रहे हैं क्वेश्चन करा दो। क्वेश्चन तो भूल जाओ, वो तो रटने का तरीका है। समझो पहले, नालायक समझ में आई नहीं बात, इन दोनों की क्वेरी थी और कह रहे हैं क्वेश्चन करा दो ताकि हम रट लें क्वेश्चन कैसे होते। तो आप गलत जगह पर आ गए हैं अगर आप रटने वाले बच्चे हैं तो, क्योंकि मैं अपने पास अभी कोई एग्जाम्पल और लेना नहीं चाहता, मैं समझने वाली बात कर रहा हूं, आप भी समझने वाली बात करिए। इसी बात को मैं अब किसी और ढंग से बोलने जा रहा हूं, आइए जरा फटाफट से। सत्य निकेतन रीजन है बेटर फॉर शेयर होल्डर्स, मैं भी बाद में आपको वो दिखाऊंगा कंपनीज की report, better for share holders. इसको रीड करेंगे जरा मेरे साथ साथ। सत्य निकेतन आप एक और प्रकार से रीड करेंगे। मैं आपको, मेरे पास अभी यहां पर कुछ घटना घटित होगी, मैं दुकान चलाने जा रहा हूं, तो जरा मेरे साथ साथ यहां पर भी कुछ लोग आएंगे और वो दुकान चलाएंगे मेरे साथ साथ। आप देखना उसके अंदर क्या घटना घटित होती है। सारे दुकान के ग्राहकगण इधर ही खड़े हैं, तो आइए फटाफट से। हाँ, आज आपने मेरी दुकान पर सौदे खरीदने के लिए आना है, आइए फटाफट से आते जाइए, आओ मेरी दुकान पर, मैं आपको, हाँ आ जाओ आ जाओ फटाफट से।
सर मोहित उसको ले चले हिडन CA का साइड पर।
च्यूइंगम है तो कोई बात नहीं, कोई फर्क पड़ता नहीं। लो भाई, अब मैं आप सब बच्चों को दिखाऊंगा कि मेरी दुकान पर सौदा बिकता है। ध्यान से मेरी बात को सुनना। ये देखो, ये पता मैं क्या बना रहा हूं? नोट्स हैं। एक नोट कितने कितने रुपए का है? 100-100 रुपए का है। उन्हें बोलो मेरी दुकान पर और भी ग्राहक चाहिए।
100 रुपए, 100। अब बेटे फिर से मैं विजुलाइज करना चाहता हूं, मैं कहता हूं वंस फॉर ऑल समस्या खत्म हो जाए। मेरे प्यारे बच्चे, कभी जीवन में कोई कह दे उन्हें कैश फ्लो में ये क्या चीज होती है, तो ये ना कहें कि ऐसे ऐसे बनती है। जब आप कहते हैं ऐसे ऐसे बनती है तो बड़ा दुख होता है, हमें ऐसे ऐसे बनानी नहीं है। लो बेटे, मेरी दुकान पर क्या क्या बिक रहा है? मेरी दुकान पर ये देखो, मेरी दुकान पर ये सामान है, ये सामान है। खान थोड़ा जूम आउट रखो। मेरी दुकान पर ये सामान रखा हुआ है, ठीक है। तो मैं अभी, चलो दुकान खाली है, पहले मैं खान से खरीदने जाऊंगा। लो बच्चों, ये लो पैसे रखो, ये लो 200 रुपए तुम रखो, 200 रुपए तुम रखो, चलो और लो 100-100 रुपए और ले लो, खुश रहो। अच्छा लो जी, मेरी जेब में 200 रुपए हैं साहब, मेरी जेब में 200 रुपए हैं। सब बच्चे ध्यान दें, ये 200 रुपए मेरी जेब के हैं, भूल मत जाना। खान, मैं भी खान के पास कुछ सौदा खरीदने जा रहा हूं। खान फटाफट आके मुझे सौदा बेचो। मैं खान के पास जा रहा हूं और मैं कुछ दुकान का सौदा खरीदने जा रहा हूं। बाद में ये मेरे से ग्राहकगण खरीदने के लिए आएंगे उन चीजों को, ठीक है ना। लो खान, ये बेचना तुमने, ये मुझको बेचना है। लो भाई, खान मेरे पास आया है, मैंने कहा भाई मैं खान से खरीद रहा हूं। मैंने कहा खान ये कितने का है? खान कह रहा 100 रुपए का है। ये लो 100 रुपए मैंने खान को दे दिए। साहब आप रुपयों का फ्लो देखेंगे, रुपए गए, 100 रुपए गए। मैंने कहा अच्छा खान ये कितने का है? खान कहता है 100 रुपए। मैंने कहा लो भाई 100 रुपए और भी गए। हो गई बात ठीक, चलो खान तुम्हारा काम खत्म। बेटे मेरी जेब में अब कुछ बचा क्या? खाली, मेरी जेब में और कुछ नहीं है। अब मेरे पास ये आए हैं मोहित, कह रहे हैं सर सर ये कितने का? मैंने कहा 200 रुपए का। आप जानते हैं भली भांति कितने रुपए का ये? आपको नहीं पता है, बच्चों को पता है। ये मैंने 100 रुपए का लिया था, मैंने कहा 200 रुपए का, फटाफट से दो। इन्होंने मुझे 200 रुपए दे दिए हैं। ये देखिए 200 रुपए दे दिए, ये मैंने इन्हें चीज बेच दी। मेरी जेब में कितने रुपए आ गए? 200 रुपए। चलो तुम्हारा काम खत्म हो गया है। अब अगला ग्राहक आया है, ये मुझे आके कह रहे हैं सर ये चीज है हमारे पास। मैंने कहा आ गया, शर्मा मत, ये कितने की बेचो इनको? सर इनको भी 200 रुपए की बेचो। ओके, नहीं नहीं 150 नहीं, मुझे 200 रुपए दे दो, फटाफट से 200 रुपए दे दो। लो जी लो जी, मैंने 200 रुपए में इन्हें ये चीज बेच दी है। यहां तक ठीक? हाँ धन्यवाद।
अब मैं कह रहा हूं मेरी जेब में 400 रुपए थे, दो तो साहब मेरे अपने थे, अगर आपको याद हो 200 रुपए तो मेरे अपने थे, तुम्हें याद है ना, मैंने पहले अपने घर से लगाए थे, वो पैसे तो मैंने पिछली जेब में डाल दिए। ये 200 मेरा प्रॉफिट है, बोलो हाँ कि ना, ये मेरा प्रॉफिट है क्योंकि मैंने इन्हें 100-100 रुपए का चीज महंगी बेची है। क्या मेरा प्रॉफिट नगद हुआ है? मुझे बताइए, क्या मेरा प्रॉफिट नगद हुआ है? हाँ, मेरी जेब में 200 रुपए हैं। मोहित कंफ्यूज हो गए हैं, मोहित कहते हैं नगद हुआ कि उधार, मोहित मेरे हाथ में 200 रुपए हैं, इसका मतलब मेरा प्रॉफिट क्या नगद हुआ है? यस, मेरा प्रॉफिट नगद हुआ है। मैं अपने पास यहां यही अजम्पशन लगा रहा हूं कि मेरे पास 5,20,000 का प्रॉफिट नगद हुआ है। सर ये 5,20,000 का प्रॉफिट नगद हुआ है? यस, मैंने एज्यूम किया है कि मेरा ये प्रॉफिट नगद हुआ है और ये व्यापार से हुआ है। मेरी पहले अजम्पशन को समझ लें अच्छी तरह से। I am assuming one thing, I am saying my dear children, assume कर लो कि मेरा ये प्रॉफिट कैश में हुआ है और ये व्यापार से हुआ है, ऑपरेशन से हुआ है। अब एक बात बताओ, अगर मेरा सारा व्यापार नगद हुआ है तो डेटर बढ़ कैसे गए? सब बच्चे दिमाग दौड़ाओ, मेरे सामने ज्ञान के भंडार बैठे हैं। मैंने कहा बेटे मुझे 5,20,000 का नगद प्रॉफिट हुआ है। I am assuming कि मेरा 5,20,000 का नगद प्रॉफिट हुआ है। अगर मेरा नगद प्रॉफिट हुआ है तो डेटर बढ़ कैसे गए? हैं? बात तो सही कह रहे हो। अगर मैंने सारा प्रॉफिट नगद किया है तो मतलब ये कि जितने डेटर थे मैंने उनसे वसूली कर ली, तभी तो प्रॉफिट नगद हुआ है। डेटर बढ़ कैसे गए? डेटर बढ़ सकते हैं तो सिर्फ एक केस में, जब मेरे पास 80,000 रुपए के डेटर से मैंने सेल उधार की है। अगर सेल उधार की है तो पैसे जेब में नहीं आएंगे। इसका मतलब ये हो गया कि 5,20,000 का नगद प्रॉफिट होना चाहिए था, लेकिन उसमें से 80,000 रुपए का प्रॉफिट नगद नहीं हुआ, क्योंकि नगद प्रॉफिट नहीं हुआ क्योंकि मैंने सेल उधार कर रखी है, इसीलिए हम उसको ठीक कर रहे हैं। हमने कहा फिर 5,20,000 में से 80,000 हटा दो। हमने कहा 5,20,000 में 80,000 हमारी नगद नहीं है, मुझे नगद देखना है, तो 5,20 में से 80,000 को बाहर निकाल दिया हमने। इसका मतलब ये, हाँ लक्ष्मी नगर हमारा मोटिव प्रॉफिट ठीक करना नहीं है, लक्ष्मी नगर हमारा मोटिव नगद प्रॉफिट ढूंढने का है। तो I started with a basic assumption कि 520 is my cash profit. अगर ये कैश प्रॉफिट है तो मैंने उसमें से पहले तो निकाल बाहर फेंका कि साहब ये प्रॉफिट तो नगद हो ही नहीं सकता।
ठीक है, अभी ये सवाल मत लाना कि सर डेटर घट जाते तो क्या होता। धनबाद कह रहे हैं सर ये हुआ कैसे? अरे धनबाद थोड़ा सा इसका प्रयोग करो। धनबाद डेटर बढ़ने का कारण बताओ, खान नजदीक आ जाओ। धनबाद बताइए डेटर बढ़ने का कारण बताइए। क्या डेटर पड़े पड़े बढ़ते चले जाते हैं? क्या ऐसा होता है कंपनी में डेटर अपने आप बढ़ते चले जाते हैं? धनबाद बताइए डेटर क्यों बढ़ते हैं? जब मैं उधार माल बेचता हूं, और जब मैं उधार माल बेचता हूं तो डेटर बढ़ते हैं। इसका मतलब ये उधार माल बेचने से पैसा जेब में नहीं आता। पैसा जेब में कैसे आ सकता है? इसका मतलब ये कि अब 5,20,000 में से 80,000 का पैसा आपकी जेब में नहीं आया। जब नहीं आया तो इसका मतलब ये कि हमारे पास 5,20 में से मैंने 80,000 हटा दिए। मैं इसे दोबारा ही लिख देता हूं ताकि साफ साफ दोबारा कर देंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ये देखो धनबाद, मैंने सबसे पहले लिखा नेट प्रॉफिट। मैंने मान लिया, मैंने कहा यही प्रॉफिट नगद है, तो साहब ये प्रॉफिट नगद है लेकिन 80,000 नगद नहीं है, इसलिए मैंने कहा इंक्रीज इन डेटर्स को घटा दो। मैंने कहा माइनस कर दो क्योंकि this profit can not be in cash. Satya Niketan कह रहे हैं कि हमारी तो फिर आपकी अजम्पशन ही गलत हो गई। यही तो मैं बताना चाहता हूं साहब कि हमारी अजम्पशन ही गलत हो गई, ये उसकी मरम्मत लगा दी। इसका मतलब 520 में से 80,000 को मैंने रेक्टिफाई कर दिया। जब मैंने रेक्टिफाई कर दिया तो मेरा काम ठीक हो गया उसके अंदर। बाहर में नगद सेल, नालायक इंदौर, जोधपुर, आप फिर गलत कह रहे हैं। जोधपुर मेरे को पहले इधर बताइए। अब आइए मैं आपको जोधपुर आपको और बताता हूं। इधर देखिए सब बच्चे यहां देखें, जब तक आपके दिमाग की सारी बत्तियां ना जल पड़े मैं आगे जाने वाला नहीं हूं। इसलिए सब बच्चे जो रटने वाले हैं उनको तो मैं रटवाना बंद करा दूंगा। इधर ध्यान दो। एक बात बताइए, ये जो सेल्स लिखी हुई है, ये जो सेल्स लिखी हुई है 10 लाख, मैं ये एज्यूम कर रहा हूं, मैं कहता हूं बेटे let us assume this as cash sales. मैंने जब कहा कि इसे कैश प्रॉफिट मान लो, इसका मतलब मैंने हर चीज को कैश मान लिया। मैंने कहा बेटे मैं मान लेता हूं ये कैश सेल्स है ऑपरेटिंग से। मैंने कहा मान लो बेटे ये 10 लाख की ही कैश सेल्स है ऑपरेशन से। अब कोई दिक्कत तो नहीं? जरा मेरे साथ साथ देखें।
हाँ पीतमपुरा आप भी देखें बेटे, आपकी भी वही दिक्कत है जो जोधपुर की दिक्कत है। मैं कह रहा हूं साहब ये जो सेल्स है 10 लाख रुपए की, मैंने कहा ये सारी की सारी सेल है, यही हमारी कैश सेल्स है। ये बताओ इसी में से तो प्रॉफिट निकलता है, इसमें से आप माइनस कर देते हो ये खर्चे, इसमें से माइनस कर देते हो ये खर्चे, प्रॉफिट जोड़ देते हो तो ये 5,20,000 आ जाता है। इसका मतलब ये कि इसी 10 लाख का अमाउंट यहां पर आ रहा है। अब मैं आपसे कह रहा हूं कि आपकी अगर सेल 1 लाख रुपए से 1.80 हो गई तो इसका मतलब ये कि 80,000 की सेल तो आपकी क्रेडिट में है, अभी भी क्रेडिट में है। इसका पैसा कैसे ले लिया आपने? मैं कोई प्रॉफिट की बात थोड़ा ना कर रहा हूं, मैं तो आपसे कह रहा हूं प्रॉफिट गया बाहर में, मैं तो नकदी की बात कर रहा हूं कि मेरे पास अगर ये सारी सेल नगद होती तो सारा प्रॉफिट नगद होता। तो इस नकदी में से इतनी नकदी नहीं मिली क्योंकि इतने की सेल मैंने उधार कर दी है। बीकानेर, आप सिर्फ इसके बारे में सोचें जो मैं कह रहा हूं। हालांकि बीकानेर आपका सेंटर ही अब चालू है तो आपको कठिनाई होगी थोड़ी सी, लेकिन सिर्फ सुनिए, प्रयास करिए उसको समझने का। हाँ जी भोपाल, इधर ध्यान दें, मैंने भी समराइज नहीं किया। आइए मेरे साथ साथ जोधपुर चल सकता हूं क्या मैं आगे? अरे कोहाट तुम्हारा क्या करूं नालायक, कई बार तो लगता है ट्यूबलाइट हो। कोहाट जब मैं कह रहा हूं साहब ये 5.20 का सोर्स क्या है, 10 लाख सोर्स नहीं है क्या? क्या हमारे पास 10 लाख की वजह से प्रॉफिट नहीं आ रहा? अगर ये 10 लाख उधारी की सेल होगी तो प्रॉफिट नगद कैसे हो सकता है? इसका मतलब ये कि अगर ये प्रॉफिट मैं कहता हूं बेटे कैश मान लो, तो I am indirectly saying कि ये कैश है, ये कैश है, ये कैश है और ये कैश है। मेरी ये अजम्पशन है इसके अंदर कि ये सारे कैश मान लो तभी तो कैश हो सकता है। अगर ये कैश सेल है, ये कैश खर्चे हैं, ये कैश प्रॉफिट है, ये कैश खर्चे हैं, तो प्रॉफिट कैश होगा ही होगा। इसका मतलब मैं आपसे सिंपली कह रहा हूं एक एक करके चेक करेंगे। मैंने कहा साहब इसके अंदर मुझे पता चल गया 80,000 में ही गड़बड़ घोटाला है, मैंने ठीक कर दिया। मैंने कहा 5.20 में ये प्रॉफिट नगद नहीं है, हटा दीजिए। नंबर 2, मैंने कहा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड सारी की सारी नगद है। जब मैं कहता हूं कि हमारे पास सारी की सारी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड नगद है, तो इसका मतलब यह कि स्टॉक हमारे पास जितना ओपनिंग में पहले ले रखा था, जो परचेज किया, ये सारा का सारा परचेज किया हमने, कैश में परचेज किया और हमने बेच दिया। अब ये बताइए, मैंने बाजार से 3 लाख रुपए का माल परचेज किया और बेच दिया, तो मेरा स्टॉक 40 से 1 लाख कैसे हो गया?
अगर मैंने 3 लाख रुपए का माल नगद खरीदा और बेच दिया तो मेरे गोदाम में स्टॉक कैसे बढ़ गया? मेरे गोदाम में स्टॉक सिर्फ एक कैसे बढ़ सकता है, जब मैंने इसे भी परचेज किया होगा, और अगर इसे भी परचेज किया होगा तो इससे भी कैश जाएगा, इससे भी कैश कम हो जाएगा। इसका मतलब मैं फिर से अपनी बात कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि अगर मान लीजिए मेरे पास ये स्टॉक है 1,40,000, अब ये 1 लाख हो गया, स्टॉक बढ़ गया। स्टॉक बढ़ने की वजह सोचिए, ये तो मैंने मान लिया कैश है, मतलब ये मैंने कैश में माल परचेज किया, परचेज करके बेच दिया, तो स्टॉक फिर बढ़ कैसे गया? इसके बढ़ने का एक ही वजह हो सकती है, वो क्या हो सकती है? Purchase on credit. ये हमने परचेज की होगी क्रेडिट के अंदर। If debtors are reduced then we have to add in profits because same were not added yet. Panipat पता नहीं क्या कह रहे हो आप। आप पहले मेरी बात सुन लें, अपनी क्वेरीज को कृपा करके जरा दिमाग में ही रखें, पहले मेरी पूरी चर्चाएं हो जाएं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब मैं कह रहा हूं क्रेडिटर्स की बात करते हैं। कोई कई बच्चे सोच सकते हैं, वो कहेंगे सर अगर हो सकता है ये स्टॉक हमने उधार लिया हो। मैंने कहा यस, आइए चेक कर लो क्रेडिटर्स को। मेरे क्रेडिटर्स 50,000 से 40,000 हो गए। अब ये बताइए अगर मैंने ये स्टॉक उधार परचेज किया होता तो मेरे क्रेडिटर तो बढ़ते, मेरे क्रेडिटर तो घट रहे हैं। इसका मतलब मैंने क्रेडिटर्स को भी कितने पैसे दे दिए? मैंने क्रेडिटर्स को भी 10,000 पे पे कर दिए। मैंने अपने पास इन तीनों खातों का मंथन किया। मैंने कहा साहब ऐसा है कि मेरे पास ये तीन घटनाएं घटित हुई, मैंने उन तीनों को सेपरेटली एनालाइज किया कि this can be the only probable thing कि डेटर बढ़ गए तो उधार सेल की होगी, स्टॉक बढ़ गया तो परचेज किया होगा, क्रेडिटर हमारे पास घट गए तो मैंने पे किया होगा, और पेमेंट करेंगे तो पैसे जाएंगे। इसका मतलब मैंने क्या किया, मैंने कहा जी 580 में से ये भी माइनस कर दो, 60,000 ये भी माइनस कर दो, 10,000 ये भी माइनस कर दो। मेरे पास सबसे पहले मैंने कहा 5,20,000 में जो मैं एज्यूम कर रहा था कि मेरा कैश प्रॉफिट है, this assumption needs to be rectified. Out of this 80,000 is not cash profit, 60,000 is my payment to creditors या payment for stock, and this is my payment to creditors. मेरा कैश प्रॉफिट कितना होगा? हम तो कैश प्रॉफिट की बात कर रहे हैं, खाली खाली कैश प्रॉफिट की बात कर रहे हैं। अभी रुको, अभी सर ये भी तो हमको 20,000 रुपए का प्रॉफिट मिला था। अब जरा 2 मिनट मुझे देंगे आप।
हमने यहां से रब कर दिया, sale of plant 90,000, purchase of plant 2,20,000। सब बच्चे यहां ध्यान दें, इधर आना खान, नजदीक आओ इसके। सिर्फ सोच कर बताना, जो प्लांट बेचा है 90,000 रुपए का, इसकी कॉस्ट कितनी थी? फटाफट से बताओ। जो प्लांट बेचा है 90,000 रुपए का, इसकी कॉस्ट कितनी थी? Very good, Jodhpur district centre, Janakpuri east, Chandigarh, Bathinda, 70,000। हमें कितने का प्रॉफिट हुआ था इसे बेचने पर? 20,000 रुपए का प्रॉफिट हुआ था। क्या 20,000 का प्रॉफिट ऑन सेल इसमें जुड़ा हुआ है? यस और नो? ये बताओ, क्या प्रॉफिट ऑन सेल इसमें जुड़ा हुआ है? यस और नो? बिल्कुल जुड़ा है सर, 90 में प्रॉफिट जुड़ा हुआ है। याद रखना, आपने कहा है प्रॉफिट जुड़ा हुआ, प्रॉफिट जुड़ा है, 20,000 रुपए का प्रॉफिट इसमें जुड़ा है। ये 5,20,000 की बात करते हैं। हाँ जी, 5,20,000 की बात करते हैं। क्या वही 20,000 का प्रॉफिट जो कि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है, प्रॉफिट जो था फिक्स्ड एसेट का इन्वेस्टिंग एक्टिविटी थी, क्या ये 5,20,000 में भी जुड़ा हुआ है? हां या ना? क्या इसमें भी प्रॉफिट जुड़ा हुआ है? The answer is again yes, 20 यहां भी जुड़ा हुआ है। वही 20,000 आप एज्यूम कर रहे हैं कैश अकाउंट में। आप जानते हैं cash flow is cash account, आप जानते हैं अच्छी तरह से cash flow is cash account. आप कह रहे हैं 20,000 का कैश इसमें भी है, यही 20,000 का कैश इसमें भी है। क्या आपको दो बार कैश मिला था या एक बार मिला था? 20,000 का कैश दो बार मिला था या एक बार मिला था? सर मिला तो एक बार था, आपने दो बार ट्रीट कर रखा है। अब यह बताइए, जब मिला आपको एक बार था, आपने दो बार ट्रीट कर रखा है उसको, तो एक बार दिखा रखा है इन्वेस्टिंग, एक बार दिखा रखा है ऑपरेटिंग। अब यह बताओ, profit on sale of fixed assets एज पर परिभाषा कौन सी एक्टिविटी होनी चाहिए? फिक्स्ड एसेट्स की आइटम इन the Agra. कह रहे हैं ये क्या हुआ? आगरा तुम्ही ने कहा था 90 में 20 जुड़ा हुआ है, तुम्ही ने कहा है 5 20 में 20 जुड़ा हुआ है। आगरा मैं पूछ ये रहा हूं, क्या ये एक्टिविटी इन्वेस्टिंग होनी चाहिए परिभाषा के हिसाब से कि ऑपरेटिंग होनी चाहिए? फिक्स्ड एसेट्स की सारी एक्टिविटी कौन सी होती है? इन्वेस्टिंग। तो कहां पर गलत है जहां से मरम्मत करनी पड़ेगी? जरा फटाफट से बताओ किस जगह पर इसकी रिडक्शन होनी चाहिए। यहां पर बात खत्म। जब मैं इसे घटा दूंगा तो मेरा काम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जब मैं अपने पास ये ऑपरेटिंग में नहीं होना चाहिए तो मैं ऑपरेटिंग से हटा दूंगा, मेरा आंसर अपने आप आ जाएगा। इसका मतलब हम क्या करते हैं, सब बच्चे मेरी बात को सुने, हम 5,20,000 को उठा लेते हैं और मान लेते हैं ये कैश प्रॉफिट है। फिर इसकी मरम्मत करते हैं, इसको मार मार के ठीक करते हैं। कह रहे हैं तेरे में 20 जुड़ा हुआ है, हटा 20 फटाफट से। फिर तेरे में 80 घटना था अभी तक घटा नहीं है, घटा इसमें 80। तेरे में 60 घटना था अभी तक घटा नहीं है, घटा इसका 60। तेरे में 10 घटना था अभी तक घटा नहीं है, घटा 10। मैं इसकी मरम्मत करता हूं। ये शैतान बच्चा है, ये शैतान बच्चा है, मैं इसकी चांटे लगाता हूं, चांटा 1, चांटा 2, चांटा 3, चांटा 4, मैं कई चांटे लगा के इसकी मरम्मत करता हूं ताकि ये वही हो जाए जो मैं चाहता हूं। मैं क्या चाहता हूं कि कैश का प्रॉफिट मिल जाए। मुझे चाहिए कैश प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेटिंग। हम उसी की अपनी रेक्टिफिकेशन कर रहे होते हैं। अब रटना कुछ नहीं है दोस्त। आप में से बीकानेर कह रहे हैं सर उसे और मत मारो, क्योंकि कई बच्चे कह रहे हैं अरे मैं ही था, कई आप में से कह रहे हैं अरे ये शैतान बच्चा तो मैं ही था, और मत मारो। अभी नहीं मार रहा। हालांकि आपको इसमें दिक्कतें अभी पता क्या आ रही हैं कि सर आपने जो जो आंसर बताया ये तो ठीक है, बट सर लॉस का उल्टा करना पड़ेगा। वो सब धीरे धीरे ग्रेजुअली सीखेंगे बेटे। हर चीज का लॉजिक दूंगा आपको मैं, कोई चीज नहीं। और आपके दिमाग में जब वो चीज काम करना शुरू कर देगी तो आप रटोगे नहीं, आप हर चीज को सोचोगे इसका इफेक्ट कहां गया हुआ है, जहां इफेक्ट गया उसके आप रेक्टिफिकेशन कर दोगे। जनकपुरी, जनकपुरी कह रहे हैं जी स्टॉक वाला पॉइंट बता दीजिए। लो जनकपुरी, मैं आपके लिए यही सवाल साफ सुथरा करूंगा क्योंकि इसमें इतना ज्यादा खिचपिच हो गई है कि अब मेरा भी बोर्ड देखने का दिल नहीं कर रहा। तो ये लीजिए जनकपुरी ईस्ट के लिए मैं यहां पर दोबारा से ये सवाल कर रहा हूं। हमारे पास डेटर्स का बैलेंस कितना था? 1 लाख और 1,80,000। मेरे पास स्टॉक का बैलेंस था 40,000 और 1 लाख। मेरे पास क्रेडिटर्स का बैलेंस था 50,000 और 40,000। मेरे पास प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस था 6 लाख और 11,50,000।
ये था मेरे पास। जनकपुरी इस ध्यान देंगे, इधर देखेंगे जरा, सब बच्चे यहीं पर समझेंगे। मेरे को एग्जाम में इतना डाटा मिला है बस, मेरे पास प्रॉफिट एंड लॉस नहीं है। भरतपुर आप भी सुनेंगे। अच्छा 11,20,000 कर दो जी, वो कह रहा है 20 कर दो। हाँ जी, मैं आपसे पूछ रहा हूं, मेरे को सवाल में सिर्फ इतना डाटा मिला और कुछ नहीं है। अब पिछला वाला बोर्ड देखने की आवश्यकता नहीं। अब जरा मेरे साथ साथ देखें, रीड करें, रीड करें। 6 लाख का प्रॉफिट एंड लॉस 11-20 हो गया। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है हमने 5,20,000 रुपए कमाए, हमने 5,20,000 रुपए कमाए। हाँ सत्य निकेतन, लॉस वाले केस में क्या होगा सब बात की बात है, पहले हम इसी को समझ लें अच्छी तरह से, वो ज्यादा अच्छा है। एक एक करके चलेंगे, इसलिए सत्य निकेतन मैं अगली क्वेरी नहीं लूंगा, इसके ऊपर ही क्वेरी लूंगा, फिर आगे और चलेंगे। ठीक है सत्य निकेतन, हमने कहा जी हमने 5,20,000 कमाए। कैसे कमाए? हमने एज्यूम कर लिया, हमने कहा जी 5,20,000 हमने नगद ऑपरेशन प्रॉफिट कमाए। हमने कहा ये मैंने मान लिया कि हमने नगद ऑपरेटिंग प्रॉफिट कमाए। अब साहब मैं ये कह रहा हूं कि इस प्रॉफिट में कुछ एडजस्टमेंट्स करने वाली है। एक तो इसके अंदर हमको लेस करना पड़ेगा कि 20,000 रुपए का profit, profit on sale of fixed assets, ये नगद प्रॉफिट है, लेकिन मैं इसे क्यों घटा रहा हूं? भाई प्रॉफिट ऑन सेल नगद है। सब बच्चे मुझे बताएं, क्या मैं फिक्स्ड एसेट्स बेचता हूं तो क्या नकदी आती है, रुपया आता है? बिल्कुल, ये नगद प्रॉफिट है। फिर मुझे बताओ मैंने घटाया क्यों इसको? क्योंकि मेरे पास ये 5-20 में जुड़ा है और ये प्रॉफिट कौन सा है? इन्वेस्टिंग। जो प्रॉफिट इन्वेस्टिंग का है वो जुड़ा हुआ इसमें है, इसलिए मैंने पहले उसे घटाया। इसका मतलब ये कि इसमें, इस प्रॉफिट में मैंने अपने पास नॉन ऑपरेटिंग इनकम माइनस कर दी। नॉन ऑपरेटिंग इनकम ये क्यों माइनस कर दी? क्योंकि जो आपके पास प्रॉफिट निकल कर आ रहा है, जो नेट प्रॉफिट निकल कर आ रहा है, सब बच्चे सोचो इस नेट प्रॉफिट में सब कुछ जुड़ा हुआ है। <clears throat> इसमें से 20,000 रुपए गलत जुड़ा हुआ है, वो नॉन ऑपरेटिंग है। रटना मना है। ये कौन सी इनकम है? ये इन्वेस्टिंग है। जुड़ी कहां हुई थी? ऑपरेटिंग से, इसलिए मैंने उसको पहले हटाया। ये हो गई बात खत्म।
इसका मतलब ये हो गया, ये एक चीज निकलाई 5 लाख, मैंने ऐसे ही 5 लाख लिख दिया। अब मैंने कहा जरा इन तीन चीजों को देखते हैं। बच्चे कह रहे हैं जी पहले स्टॉक और क्रेडिटर को लिख लो। मैंने कहा ओके, स्टॉक की बात करते हैं। स्टॉक 40,000 से 1 लाख हो गया, स्टॉक 40,000 से 1 लाख हो गया। आगरा <clears throat> डांट नहीं खानी, ठीक है, जूम आउट। सोचना है साहब, जिनकी क्वेरीज आ रही थी क्रेडिटर्स की या डेटर्स की, आप सब बच्चे मेरी बात सुनेंगे। ये बताओ, मैं एक एजम्पशन कर रहा था, ले रहा था, एजम्पशन ये ले रहा था कि मेरा सारा का सारा प्रॉफिट नगद है। समझ लो बेटे, मेरे एक दुकान है, उस दुकान पे सारी नगद सेल होती है और हम वहीं माल खरीदते हैं, वहीं बेचते हैं, क्योंकि मैंने कहा नगद मेरी एक दुकान है। आप इमेजिन करें, अपने दिमाग में फोटो बनाएं कि मेरी एक दुकान है कोई और, वहां मैं नगद माल खरीदता हूं, नगद माल बेचता हूं, नगद खर्चे करता हूं, मतलब वो दुकान नगद प्रॉफिट देती है। अब ये बताइए, अगर सब नगद काम होता था तो मेरा स्टॉक जो यहां बढ़ गया है वो कैसे बढ़ गया? सोचो। इसका मतलब हमने पक्की बात है उस दुकान पर कुछ माल जरूरत से ज्यादा खरीदा है। अगर हमने उतना ही माल खरीदा होता जितना चाहिए था तो स्टॉक क्यों बढ़ जाता? अगर स्टॉक बढ़ रहा है तो इसका मतलब यह कि जितना बेचा था उससे ज्यादा माल भरा है हमने, और अगर उससे ज्यादा माल हमने भरा है तो पैसे गए भी होंगे, इसका मतलब उसके पैसे गए होंगे। मैंने वही लिखा, मैंने कहा साहब स्टॉक जो था, स्टॉक से मेरे पास 60,000 रुपए गए होंगे। एक बच्चा कह रहा है सर हो सकता है ये हमने क्रेडिट पे परचेज किया हो। मैंने कहा ओके, आपकी बात मैं मान गया। नागपुर कह रहे हैं सर हो सकता है ये हमने नगद ना लिए हो, उधार लिए हो। मैंने कहा ओके। अब इस बात को याद रखना कि आपने कहा हो सकता है ये माल उधार लिया हो, तो नागपुर अगर हमने ये माल उधार लिया था तो क्रेडिटर खड़े होने चाहिए आपके पास, क्रेडिटर खड़े होने चाहिए ना। अगर मैं आपकी बात मानता हूं तो आप बोले क्रेडिटर खड़े होने चाहिए। जरा मुझे फटाफट से बताओ क्रेडिटर्स कितने के हैं? क्रेडिटर्स हमारे पास 50 के 40 हो गए। अब साहब क्रेडिटर तो जितने पिछले साल थे उससे भी कम हो गए, तो ये स्टॉक नगद ही परचेज किया होगा। अब बात 100 में आती है। इसका मतलब ये कि अगर मान लीजिए मैंने स्टॉक खरीदा है गोदाम में और आप कह रहे हैं जी उधार लिया होगा, मैं कहता हूं ओके उधार लिया होगा, लेकिन साहब दिखाइए तो सही ना मुझे क्रेडिटर्स के अंदर। इसका मतलब ये मैंने उधार नहीं लिया।
इसका मतलब तो ये हो गया कि ये तो नगद लिया ही है, साथ में इन ये कम हो गए हैं, इसको भी 10,000 पे दिए हैं, इसको भी 10,000 पे दिए हुए हैं। इसका मतलब ये कि मेरी जेब से 70,000 पे गए हुए हैं, मेरी जेब से 70,000 पे गए होंगे पक्का पक्का। सर हम इसको चेंज करके दिखाइए। मैंने कहा क्या चेंज करके दिखाऊं आपको इसको? एक बच्चा कह रहा है सर क्रेडिटर्स को थोड़ा चेंज कर दो। मैंने कहा ओके, मुझे कोई आंसर निकालने में प्रेम है ही नहीं, ये लीजिए क्रेडिटर्स मैंने कर दिया 50,000 और 60,000। लो साहब मैंने 50 और 60 कर दिया। जरा मेरे साथ रटना तो है ही नहीं, रटना पाप है बेटे। क्या आप पाप करने के लिए तैयार हैं? नहीं। सब बच्चे यहां ध्यान दें। अब मैं अगली बात कह रहा हूं आपसे, मैं आपसे कह रहा हूं कि साहब मेरे गोदाम में माल भर गया, मेरे गोदाम में कितने का माल भर गया? मेरे गोदाम में 60,000 रुपए का माल भर गया। कोई रात को चोर आ गए तो छोड़ के चले नहीं गए कि आप कहें हो सकता है रात को चोर आए थे और माल छोड़ के चले गए, ऐसा तो हो नहीं सकता है। इसका मतलब यह कि मेरे पास स्टॉक 60 का परचेज किया है। आप ये कह रहे हैं सर हो सकता है ये स्टॉक हमने नगद परचेज किया हो, सॉरी उधार परचेज किया हो। मैंने कहा let us check, see the creditors, creditors हमारे पास 50 के 60 हो गए हैं। इसका मतलब क्या हो गया? आपने कितने का माल उधार परचेज किया फटाफट से बताओ। आपने तो सिर्फ 10,000 का माल उधार परचेज किया है। अगर 10,000 का माल उधार परचेज किया है तो इसका मतलब ये हो गया कि आपने अगर 60,000 रुपए की परचेज की है तो क्रेडिट की परचेज तो सिर्फ 10 की है, तो बाकी परचेज किसकी हो गई? बाकी परचेज हो गई कैश की। बोलो 100 में आती बात। इसका मतलब ये कि हमारे पास वेरी गुड करनाल, अब सारी बात 100 में आती है। इसका मतलब आप इसको सहजता से देखिए। हालांकि बच्चे इसको आमतौर पर बचपन में क्या करते हैं, बचपन से उन्होंने रट रखा है, उन्होंने सौगंध खा रखी है अग्नि की, और क्या कह रखा है, जब जब डेटर बढ़ेंगे माइनस करूंगा, जब जब क्रेडिटर घटेंगे माइनस करूंगा, जब जब डेटर बढ़ेंगे, पता नहीं क्या नालायकों वाले काम कर रखे हैं बचपन से लेकर आज तक। असल में इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। कभी अपने आप को यह मत कहना कि सर हम नालायक थे, हमारी शिक्षा पद्धति में दिक्कतें हैं, इसलिए दिक्कतें हैं आपको। आपको कोई समझाने वाला होगा तो क्यों नहीं समझ में आएगा आपको। लेकिन अगर एक आदमी को बचपन से ही कह दिया जाए कि धरती चपटी है तो वो आदमी यही समझेगा धरती चपटी है, वो कोई जाके ऊपर से देखने वाला तो है नहीं है। इसलिए बात को समझें, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जब जागे तब सवेरा। आज से रटना बंद, सारे बच्चे सौगंध खाएंगे, फटाफट से कसम खाइए। अभी नहीं कसम खा रहे, रायपुर रायपुर हिल भी नहीं रहे हैं। कसम खाइए सब बच्चे बाजू आगे करें, आगरा बाजू आगे करें, अजमेर, करनाल, मुंबई, बोरीवली, थाने, पूना, फटाफट। हाँ, यही कसम खानी है, हम कभी भी डेटर बढ़ेंगे माइनस कर दो, क्रेडिटर बढ़ेंगे जमा कर दो, ये इतना कर दो उतना, ऐसे नहीं करेंगे। लो मुंबई बोरीवली कह रहे हैं आपके सर की कसम, भाई साहब कसम मत खाओ, नहीं चाहिए कसम। हालांकि मैं जब आपके पास आज आया था तो मैं बड़ा उदास था आज। मैं आपसे अपनी उदासी भी शेयर करना चाहता हूं। हालांकि पढ़ाने के बाद हमेशा ऐसा होता है कि आपका माहौल, मतलब इतना बढ़िया चीज है पढ़ाना कि आप भूल जाते हैं दुनिया को। मैं बड़ा उदास था। मैंने आज एक न्यूज पढ़ी, टाइम्स ऑफ इंडिया के आज तीसरे चौथे पन्ने पर न्यूज है कि किसी छोटी बच्ची ने अपने पिता के लिए जान दे दी। आप में से पता नहीं किसी ने पढ़ी कि नहीं पढ़ी। It's a really really, मतलब मेरे लिए एक बड़ा, जानते हो ऐसी स्टोरीज पढ़ने के बाद पता क्या लगता है कि मुझे कुछ भी पढ़ाने की जरूरत नहीं है। सबसे बेस्ट तो यही है कि छोटे बच्चों के साथ जीवन व्यतीत कर दिया जाए। वो छोटा बच्चे ने क्या था, उसके पिताजी की आंखें चली गई, गरीब परिवार है, पिताजी की आंखें चली गई और उसकी जो बड़ा भाई था उसे किडनी की प्रॉब्लम थी। 6th class का छोटा सा बच्चा कितना प्यार करता होगा अपने भाई से। लड़की थी और लड़कियां वैसे भी अपने माता पिता से बहुत प्रेम करती हैं। वो कितना प्रेम रखती होगी अपने भाई के साथ और कितना प्रेम रखती होगी अपने पिताजी के साथ। उसने अपनी बड़ी बहन से कहा कि क्यों ना हम अपनी जान देकर इनको किडनी और आंखें दे जाएं। आप और मेरे में ये ताकत नहीं है, हम बड़े कमजोर, बुजदिल और घटिया इंसान हैं ऐसे बच्चों के सामने। मैं ये नहीं कह रहा आप जान दे दें, लेकिन मैं एक इनोसेंस की एक बहुत चरम सीमा और प्रेम भाव की चरम सीमा देखता हूं। उस बच्चे ने बाद में जहर खा लिया और फिर रोती हुई अपने पिताजी के पास गई और उसने कहा कि अखबार में लिखा है आज की टाइम्स ऑफ इंडिया में, उसमें लिखा कि उसने अपने पिताजी से कहा कि पिताजी मुझे किसी ने जहर खिला दिया है, मुझे तुरंत डॉक्टर के पास ले जाएं और मेरी किडनी और मेरी आंखें लेकर अपने पास लगवा लें। पिताजी को लगा कि पता नहीं क्या कह रहा है बच्चा, फटाफट डॉक्टर के पास लेकर गए, लेकिन बच्ची बची नहीं। वो छठी क्लास की बच्ची की मृत्यु हो गई, उसका क्रीमेशन हो गया और बाद में उसके कमरे से चिट्ठी पाई गई जिसमें लिखा था कि मैं अपनी जान इसलिए दे रही हूं कि मेरी जान जाने के बाद ये किडनी मेरे भाई को और आंखें पिताजी को दे दी जाए। This is something so immense love, so immense love.
अपने परिवार से हम उतना ही प्रेम रखें, हम अपने घर वालों के लिए हम वही अपने आप को बांध के रखें। This is मतलब मेरे लिए बड़ी टचिंग चीज थी। It was, मैं रदर आज दोपहर के बाद मैं बड़ा परेशान रहा उस खबर को पढ़ने के बाद। ऐसा नहीं है कि मैं कह रहा हूं कि जान देनी चाहिए कि नहीं, मैं किसी राजनीति में नहीं जाना चाहता। मैं तो सिर्फ एक बात कहता हूं साहब, प्रेम जो है, इनोसेंस ऑफ that love, वो मतलब उसमें देखने को मिलती है। Something is different. ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसे बच्चे भगवान स्वरूप हैं, क्या होगा। आइए, हम इसकी बात कर रहे थे आपके साथ। हाँ, मेरी पत्नी आ गई है। अंबाला बार बार कह रहे हैं आपकी पत्नी आ गई है। हाँ, आ गई है मेरी पत्नी, और मेरी पत्नी मेरा बेटर हाफ है। और उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि आप सोचें कि मैं अपनी पत्नी के लिए खुशी खुशी खाना बना सकता हूं और खुशी खुशी कपड़े धो सकता हूं। उसकी तबीयत खराब थी और मैंने तुरंत छुट्टी की थी परसों वाली क्लास में, उसको कुछ दिक्कत थी। मैंने कहा मैं तुम्हारे लिए भी तुरंत छुट्टी करूंगा और हम पहले डॉक्टर को दिखा कर लाएंगे, because next Sunday था, डॉक्टर ने बैठना नहीं था। हम पहले ब्रेक देते हैं, ब्रेक के बाद चर्चा करेंगे। Thank you. हम लोग चर्चा कर रहे थे ब्रेक में जाने से पहले कैश फ्लो की। आइए जरा फटाफट से देखें। अब हम सवालों पर आते हैं और सवालों पर थोड़ी चर्चा करके फिर उसके बाद आगे चलेंगे। बस आज का हमारा काम मैंने पहले ही बताया, आज का काम सिर्फ डिस्कशंस का है, सवालों का काम आज नहीं है। एग्जाम्पल, हाँ, मुंबई बोरीवली नहा भी लिया बेटे, मैंने इतनी देर में नहा भी लिया। चंडीगढ़ बेटे जो नंबर मिला वही पहना है मेरे पास, यहां जो पड़ा था मैंने पहन लिया। एग्जाम्पल लिखें, opening balance, closing balance, debtors 1,50,000, 70,000, stock 1,40,000, creditors 30,000। मैंने बिल्कुल ना उल्टी पोजीशन ले ली है, मैंने बिल्कुल उल्टी पोजीशन ले ली है जिसके हिसाब से मैं काम करने जा रहा हूं। डेटर मैंने पहले बढ़ाए थे, अब मैंने घटा दिए, तो आपकी क्वेरी खत्म हो जाएगी। डेटर मैंने अपने पास क्या कर दिया, अब घटा दिए। स्टॉक मैंने पहले बढ़ाया था, अब मैंने घटा दिया। क्रेडिटर मैंने पहले घटाए थे, अब मैंने बढ़ा दिए। मैंने बिल्कुल उल्टी पोजीशन ले ली है ताकि आपके पास अगर कोई मन में विचार आए तो आप लोग डिस्कस कर सकते हैं मेरे साथ साथ। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट्स 1 लाख 4 लाख, अब मैं आपसे कह रहा हूं प्रिपेयर या कैलकुलेट CFOA, ये बताइए कौन से मेथड से होगा, डायरेक्ट मेथड से होगा या इनडायरेक्ट मेथड से ये सवाल होगा? क्या इस सवाल को डायरेक्ट मेथड से कर सकते हो? डायरेक्ट मेथड अगर आप बोलें तो डायरेक्ट मेथड में ऑल अकाउंट्स बनाने पड़ेंगे। ऑल अकाउंट्स बनाने के लिए आपको प्रॉफिट एंड लॉस चाहिए। क्या आपके पास प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है? प्रॉफिट एंड लॉस है ही नहीं है। इसका मतलब ये सवाल किस मेथड से होगा? केवल और केवल ओनली यूजिंग इनडायरेक्ट मेथड। आइए जरा मेरे साथ साथ जरा इस चीज को देखें। ये मैंने डेटर, स्टॉक, क्रेडिटर और P&L लिखा। फटाफट से लिखते हैं नेट प्रॉफिट। बताओ साहब प्रॉफिट कितने का हो गया? 1 लाख से प्रॉफिट एंड लॉस 4 लाख हो गया, प्रॉफिट कितना हो गया? 3 लाख का प्रॉफिट बढ़ गया। इसका मतलब प्रॉफिट कितने से बढ़ गया? प्रॉफिट बढ़ गया 3 लाख। मान लो ये प्रॉफिट नगद है, तो मुझे बताओ अब डेटर का क्या इफेक्ट होना चाहिए? डेटर घट गए। अब मुझे फटाफट से साहब सरलता से काम कराना है। डेटर घट गए, जल्दी से बताओ डेटर घटने से पैसा आपके पास आएगा या बाहर रुकेगा? जल्दी बताओ डेटर से पैसा कहां पर? हाँ, वेरी वेरी गुड, करनाल कह रहे हैं जी आएगा। इसका मतलब ये कि डेटर जैसे जैसे हमारे पास जितने डेटर रिड्यूस होते जाएंगे उतना पैसा आएगा, क्योंकि डेटर कम होना मतलब पैसे की रिकवरी। आइए फटाफट से प्लस डेटर कितने का अमाउंट था ये? 80,000। तो 3 लाख तो प्रॉफिट से आएगा, इतना पिछले साल के डेटर से आएगा, ये नहीं ये हमारे पास पिछले साल का डेटर रियलाइज हो जाएगा। स्टॉक की बात करते हैं। अब मुझे फटाफट से बताइए स्टॉक हमारे पास 1 लाख था, 1 लाख से कितना स्टॉक हो गया? 40,000 रुपए का स्टॉक हो गया। फटाफट से मुझे बताइए अगर डेटर हमारे पास, स्टॉक हमारे पास कम हो गया तो ये बताओ स्टॉक कैसे कम हो गया? क्या आग लग गई, चोरी हो गया या उसको बेच लिया होगा? भाई सीधी सीधी बात है, हमने इतना स्टॉक बिना खरीदे बेचा होगा तो रुपए आएंगे, रुपया आएगा कि रुपया जाएगा, रुपया आएगा कि रुपया जाएगा। Very very good. कौन कहता है कि मेरे बच्चे नालायक हैं, मेरे बच्चे सबसे ज्यादा होशियार हैं? तो कितना अमाउंट आएगा? स्टॉक से भी 60,000 रुपए आएगा, क्योंकि साहब मैं इतने की परचेज नहीं करूंगा, क्योंकि मैं इतने रुपए की परचेज नहीं करूंगा। जब परचेज नहीं करूंगा, गोदाम में रखा माल बेचूंगा तो रिकवरी होगी मेरे को। अब मुझे बताइए क्रेडिटर बढ़ गए, क्रेडिटर बढ़ गए, क्रेडिटर बढ़ने से मेरी जेब में क्या फर्क पड़ेगा? बेटे देखो, मैं फिर से यहां चल कर दिखाऊंगा और देखना मेरे पीछे पीछे पैसे लेने वालों की लाइन बढ़ती चली जाएगी। जितना मेरे पीछे पैसे लेने वालों की लाइन बढ़ेगी उससे क्या होगा। पहले मैं देखो अकेला चलता था, मैं पहले अकेला चलता था, मैं जब अकेला चलता था तो कोई दिक्कत नहीं। अब मेरे पीछे पीछे मेरे पीछे पैसे लेने वाले खड़े हैं। मैं जहां जहां जा रहा हूं मेरे से कह रहे हैं पैसे दे दो, पैसे दे दो। जब मेरे पास क्रेडिटर बढ़ते चले जा रहे हैं तो मुझे फटाफट से बताओ क्रेडिटर बढ़ने से क्या होता है? पैसा जेब में आया हुआ है यह चला गया है। ये साहब मुझसे पैसे मांग रहे हैं, मैं दे नहीं रहा, तो पैसा कहां पर रखा हुआ है? जेब में। वेरी वेरी गुड, समझ में आ गई?
हाँ हाँ, दे दो पैसे फिर।
बस चलो धन्यवाद, मैं सिर्फ रेलगाड़ी चला के दिखानी थी, धन्यवाद। अच्छा तो मैं क्या कह रहा हूं, हाँ, कि मेरे पास क्रेडिटर बढ़ गए। जब क्रेडिटर बढ़ गए तो पैसा आ गया, क्योंकि मैंने पैसा दबा लिया। ओ, मैंने पैसा दबा कर रखा हुआ है। इसका मतलब ये, हाँ, ये ट्रेन कौन से स्टेशन तक जाती है? सब नालायक हैं, ये ट्रेन कहीं नहीं जाती है। क्रेडिटर्स की बात कर रहे हैं, क्रेडिटर्स ये कितना हो गया हमारे पास, जो भी आता है 8 से 14 180, 5,80,000। सर मैंने कहा हाँ हाँ, क्या ये तीनों हमेशा प्लस होंगे? पिछले सवाल में तीनों माइनस हुए थे, बाई चांस की बात है कि अब की बार तीनों प्लस हैं, पिछली बार तीनों माइनस थे। कुछ भी हो सकता है, मुझे उससे कोई दिक्कत नहीं है, ये कुछ भी हो सकता है, मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं है। क्या अब आप फटाफट से हमेशा इंडिपेंडेंटली सोच के सवाल कर लिया करोगे? हाँ सर, आइए जरा मेरे साथ साथ। हाँ रतलाम बेटे, पिछले साल भी कैश फ्लो बनी होगी, हमें उससे कोई दिक्कत नहीं है। आइए फटाफट से अपना हेडिंग लिखेंगे, बस चर्चा हो गई खत्म। अब आप हेडिंग लिखें, कुछ बातें नोट कराएंगे, फॉलोड बाय that हम क्वेश्चंस की बातें करेंगे। ओ भाई ये टी शर्ट तो बड़ी टाइट है, इसे पहनने पर तो 1 लाख रुपए इनाम मिलना चाहिए।
2 लाख देंगे तो।
हाँ थोड़ा खींचनी पड़ेगी ये तो। हाँ मैंने टी शर्ट अब खींचनी शुरू कर दी है, तो देखते हैं ये कब तक मुझे बर्दाश्त कर सकती है टी शर्ट। आओ जी लिखें cash flow statement indirect methods. लिखना, in indirect methods we don't need profit and loss accounts.
आगे लिखें, cash flow from OA can be calculated by indirect methods. हम सिर्फ कैश फ्लो फ्रॉम OA निकाल सकते हैं इनडायरेक्ट मेथड से। Cash flow from IA and FA can be calculated by direct method only, that is by preparing accounts. अभी लिख लीजिए बस, आगरा बेटे लिख लीजिए, लिखें accounts which give, accounts which give operating flow are not prepared. It means following accounts are not prepared. मैं अब इसके ठीक बाद एक एग्जाम्पल लूंगा, उसके बाद ये समस्या खत्म हो जाएगी। बस बेटे खत्म होने वाली है cash flow. Number 1, debtors, BR account, creditors, BP account, stock account, expenses outstanding या प्रीपेड अकाउंट्स। ये खाते नहीं बनाए जाते, बाकी सारे खाते बनाए जाते हैं। मेरी बात को फिर समझ ले, सिर्फ ये खाते नहीं बनाए जाते, बाकी सारे के सारे खाते बनाए जाते हैं। इसका मतलब फिक्स्ड एसेट्स अकाउंट बनाया जाएगा, स्टॉक अकाउंट, टैक्स अकाउंट बनाएंगे, प्रपोज्ड बनाएंगे, सब खाते बनेंगे, ये खाते नहीं बनाएंगे इसके अंदर। बस आगे लिखें, CFOA is calculated as follows.
CFOA is calculated as follows. Net profits है मेरे पास, net profits plus non operating incomes. इसका एग्जांपल कौन सा है? Profit on sale of, sorry ये माइनस है, profit on sale of fixed assets, interest income, dividend income. मुझे सब बच्चे बताओ, profit on sale of investment वैसे कौन सी एक्टिविटी होती है? Investing. Interest income investing, dividend income investing. ये हमारी तीनों इन्वेस्टिंग है, चूंकि प्रॉफिट में जुड़ी होती हैं तो प्रॉफिट से हटा दी जाती हैं। Plus non operating non cash expenses, जैसे कौन कौन से नॉन ऑपरेटिंग नॉन कैश खर्चे हैं। प्रॉफिट ऑन सेल का उल्टा है loss on sale of fixed assets. हम वापिस एड बैक कर देते हैं। Depreciation, goodwill, written off. Cuttack आपने गलत कहा है, कटक ने कहा है क्या हम कह सकते हैं current assets and current liability, तो कटक इसमें दिक्कत देखें, provision for taxation is current liability, लेकिन मैंने उसे मना नहीं किया, इसलिए कटक आप जो कह रहे हैं वो गलत है। सिर्फ यही है खाते और कोई नहीं है। ये एग्जॉस्टिव लिस्ट है, इन खातों को आप नहीं बना सकते हैं अपने पास। एग्जॉस्टिव मतलब संपूर्णता से यही लिस्ट है। ये आ गया जी टोटल। फिर जिनके खाते नहीं बनाए थे उसको हम यहां पर लेकर आते हैं, plus minus change in debtor BR, plus minus change in creditor BP, plus minus change in stock, plus minus change in expenses outstanding या प्रीपेड।
इसे बोलते हैं हम लोग cash profits, cash profit before tax. जो ऊपर टोटल था इसे हम बोलते हैं profits before working capital changes, profit before. उन्हें बोलो लखनऊ में दिक्कत है, बाहर इतने सारे इंजीनियर खड़े हैं लेकिन ध्यान कोई नहीं दे रहा, लखनऊ में दिक्कत है। Profit before working capital changes minus tax paid is equal to cash flow from OA। ये इसका फॉर्मेट है साहब, इस फॉर्मेट को आप चेंज नहीं कर सकते, इस फॉर्मेट को आपको फॉलो करना पड़ेगा। सर सर हम ना मानेंगे बिना सवाल किए हुए। वो कौन सा गाना है खान? हम ना मानेंगे खेलेंगे हम होली, ऐसा गाना है ना कोई खान? वही गाना मैं यहां पर चलाने जा रहा हूं। हम ना मानेंगे आज तो हम कराएंगे सवाल। Very very good. Question number 16, question number 16, आज का आखिरी सवाल, आज का आखिरी सवाल। ये मेरी आने वाली हिंदी फिल्म का नाम है। बाहर सारे इंजीनियर घबरा गए, मैंने कहा ये मेरी आने वाली फिल्म, कह रहे हैं अब इनका ये काम भी शुरू हो गया। रब करने के लिए छोटू आएगा अभी, बुलाओ भाई खान छोटू को, खान छोटू को बुलाओ। लखनऊ बेटे मैंने 2-3 दफा कहा है इंजीनियर्स को, लेकिन आप जानते हैं कॉमर्स वाले में और इंजीनियर्स में अंतर होता है। कॉमर्स वाले कर्मठ होते हैं, काम करते रहते हैं, इंजीनियर्स काम के बहुत निकम्मे होते हैं। मैंने उन्हें 2 बार कहा है कि हाँ वो सेंटर काम नहीं कर रहा लखनऊ, लेकिन सुनते ही नहीं है।
गलत बोलने के लिए खेल है।
क्वेश्चन नंबर 16, लक्ष्मी नगर, हम धीरे धीरे करेंगे बेटे, निश्चिंत रहना, आप मेरी बातों को सिर्फ सुनते जाना, क्योंकि क्या होता है ना, कई सारी बातें एक साथ नहीं बताई जा सकती, धीरे धीरे बताई जाएंगी। तो आप लोग सब तैयार हैं क्या? यस। कौन कह रहा है जनकपुरी तुम्हारा सेस ब्लॉक्ड है, सिरसा तुम्हारा भी सेस चल रहा है, दिखाओ अभी लिखा नहीं है।
ढीले वाले चाहिए तो बताइए सर, इस तरह के भी है।
लो भाई आइए फटाफट से question number 16, page number 422। From the <clears throat> following details of accounts of Gromor Limited, prepare cash flow statement. Cash flow बनाना है। दिखाओ खान, दो वर्ष दे रखे हैं, 2001 2002। Share capital, reserve, profit and loss account, debentures, provision for taxation, proposed dividend, sundry creditors, plant and machinery, land and building investment, debtors, stock, cash in hand, cash at bank. नीचे लिखा हुआ है हमारे पास, depreciation at the rate of 25% was charged on the opening balance of plant and machinery. During the year, one old machinery costing 50,000 WDV 20,000 was sold for rupees 35,000. 50,000 was paid towards the income tax during the year. Building under construction was not subject to any depreciation. Prepare cash flow statement. अब सब बच्चे मुझे पहले ये बताओ, क्या इस सवाल में कहीं पर भी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाकर दे रखा है? अगर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है तो वो सवाल हो सकता है डायरेक्ट से भी इनडायरेक्ट से भी, क्योंकि भाई प्रॉफिट लॉस को कंसिडर करके डायरेक्ट मेथड ले लेंगे, बिना प्रॉफिट एंड लॉस के इनडायरेक्ट हो जाएगा। लेकिन ये सवाल में प्रॉफिट लॉस है ही नहीं है, इसका मतलब ये तो होगा ही किस मेथड से, केवल और केवल एक मेथड से। वो कौन सा मेथड होगा? Indirect method. Direct method से तो ये हो ही नहीं सकता। डायरेक्ट मेथड के लिए क्या चाहिए मुझको? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो नहीं है। सर अगर मान लो यहां प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी छपा होता तो फिर ये सवाल दोनों मेथड से हो सकता था, फिर मैं इसको डायरेक्ट मेथड से भी कर सकता था, इनडायरेक्ट मेथड से भी कर सकता था। लेकिन यह सवाल अब जो होगा ये केवल किस मेथड से होगा? इनडायरेक्ट मेथड से ही होगा।
हाँ जी, आइए हम फटाफट से इसके अंदर कैश फ्लो बनाएंगे। सब बच्चे पहले बनाना स्टार्ट कर दें cash flow statement. हाँ बस बेटे, अब तो बोर्ड साफ हो गया। आपका क्या नाम है?
रमेश।
हाँ जी, रमेश।
रमेश रमेश।
रमेश मेरे पास आ गए हैं। Cash flow from OA, cash flow from IA, cash flow from FA, schedule number 1, schedule number 2, schedule number 3। यह आ गया हमारे पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। इसके बाद लग गया टोटल, ऐड कर दिया opening cash and cash equivalent is equal to closing cash and cash equivalent. अच्छा, यहां पर आ गए हम लोग अगली आइटम पर, CFOA। थोड़ा सा खुला खुला बनाना बेटे, धन्यवाद रमेश, थोड़ा सा खुला खुला बनाना बेटे। CFIA, CFFA, लो भाई थोड़ा खान जूम आउट कर लेना। मैंने अपने पास बना दिया है ये कैश फ्लो का प्रोफॉर्मा। अब मुझे फटाफट से जरा आप देखें और मुझे बताएं, बारी बारी चलेंगे, ठीक है? सब बच्चे मेरे साथ साथ देखें। सबसे पहला खाता शेयर कैपिटल। मैं सारे खाते बनाऊंगा, कौन से खाते नहीं बनाऊंगा जो ऑपरेटिंग फ्लो देते हैं। मुझे बताना शेयर कैपिटल का क्या खाता ऑपरेटिंग फ्लो देता है कि फाइनेंसिंग का फ्लो देता है? मुझे फटाफट से बताओ, शेयर कैपिटल का खाता कौन सा फ्लो देता है? फाइनेंसिंग एक्टिविटी, ये खाता बनेगा। रिजर्व का खाता बनेगा, प्रॉफिट एंड लॉस का खाता बनेगा, डिबेंचर्स का खाता बनेगा, टैक्सेशन एक स्पेशल आइटम है, इसका खाता हमेशा बनाया जाएगा। प्रपोज्ड डिविडेंड फाइनेंसिंग का फ्लो देता है, खाता बनेगा। नहीं बनेगा तो किसका खाता नहीं बनेगा? क्रेडिटर्स अकाउंट नहीं बनेगा। इसका मतलब ये क्रेडिटर्स का अकाउंट नहीं बनेगा। प्लांट एंड मशीनरी अकाउंट बनेगा, लैंड एंड बिल्डिंग बनेगा, इन्वेस्टमेंट बनेगा, डेटर का खाता नहीं बनेगा, स्टॉक का खाता नहीं बनेगा, कैश एंड बैंक का खाता नहीं बनेगा। जो मैंने कांटे लगा दिए इनका खाता नहीं बनेगा, बाकी सबका खाता बनने वाला है। अच्छा, फटाफट से यहां पर लिखना शुरू कर दें। शेयर कैपिटल बैलेंस बीडी 8 लाख Lakh, reserve account 2 lakh 150, profit and loss appropriation account 60,000, 1 lakh. ये रिजर्व बेटे मैंने उल्टा लिख दिया था, इसे ठीक कर दिया मैंने। रिजर्व लिख दिया, प्रॉफिट एंड लॉस लिख दिया, डिबेंचर्स अकाउंट निल और 2 lakh, provision for tax account 70,000 और 1 लाख। बेटे टैक्सेशन ही एक ऐसी चीज है जो ऑपरेटिंग फ्लो देती है, हम तब भी अपने पास इस खाते को बनाते हैं क्योंकि टैक्सेशन एक स्पेशल आइटम है। फिर proposed dividend account balance BD 1 lakh, CD 2 lakh. Creditor account नहीं बनेगा क्योंकि इसको बनाने के लिए मुझे अपने पास डेटा भी नहीं मिलता। नंबर 2, क्रेडिटर्स डायरेक्टली कहां चला जाएगा? नेट प्रॉफिट में। ये खाता नहीं बनेगा हमारे पास क्योंकि ये प्रॉफिट को सीधा अफेक्ट करेगा। प्लांट एंड मशीनरी अकाउंट बनेगा, balance BD 5 lakh, 7 lakh, land and building 4 lakh, 6 lakh. फिर इन्वेस्टमेंट्स अकाउंट्स, इन्वेस्टमेंट्स का बैलेंस बीडी निल और सीडी 1 लाख। सिरसा बेटे मतलब मैं जैसे करा रहा हूं आप पहले कुछ देर ऐसे ही कर लो, आप शॉर्टकट ज्यादा मत लगाओ। बोलो ठीक है सिरसा, ठीक है सर आप इतना कह रहे हो तो मान जाते हैं आपकी बात को। डेटर अकाउंट बनेगा नहीं, स्टॉक अकाउंट बनेगा नहीं, कैश अकाउंट बनेगा नहीं।
देखना यह है पहले कौन सा बच्चा ये खाते बनाता है। मैं कर रहा हूं आपकी इंतजार। हाँ, इंतजार करते करते क्या जाएगी जीवन सारा। नागपुर ने लिख लिया, सिलीगुड़ी ने लिख लिया, सूरत ने भी लिख लिया, पूना ने भी लिख लिया, और कानपुर मॉल रोड ने भी लिख दिया, भरतपुर, इंदौर। चलो भाई चलो, पढ़ो जरा। Depreciation at the rate of 25% was charged on the opening value of plant machinery. Khan इधर आ जाओ। हाँ जी, हमने डेप्रिसिएशन लगाई प्लांट के ऊपर, कितना? 25% ऑन ओपनिंग वैल्यू। नीले पेन से लिखूंगा मैं, बाय डेप्रिसिएशन ओपनिंग वैल्यू पर। मुझे फटाफट से बताओ ओपनिंग वैल्यू 25 में कितना आता है? 25% ओपनिंग, 5 लाख का 25%, 125। फिर उसके बाद है one machinery costing 50,000, WDV 20,000 was sold for rupees 35,000 by bank. कितने का है भाई? कॉस्ट थी उसकी WD 20, 35 का बेचा, तो प्रॉफिट ऑन सेल कितने रुपए आ गए ये? 15,000। लखनऊ बेटे क्लास के तुरंत बाद मुझसे जरा बात कराने को बोलना अपने कोऑर्डिनेटर को कि ये रोज क्यों दिक्कत होती है आपके यहाँ पर, जरा बाहर से बुलाना। अंकित एंड कंपनी की टीम को बोलो जी लखनऊ में क्या दिक्कत है। Is this necessary to make following account other than machinery tax account? Kohat बेटे ठीक से आपने लिखा नहीं, क्या कहना चाहते हैं आप? Other than machinery tax. अच्छा ठीक है कोहाट, समझ गया मैं आप क्या कहना चाहते हैं। नेसेसरी नहीं है कोहाट, लेकिन मैं करना चाहता हूं बेटे, मेरे पास मेरे मन की हार्दिक इच्छा है। आओ, rupees 50,000 was paid towards income tax. हमने 50,000 पे इनकम टैक्स पे किया है। आइए जी इनकम टैक्स पे करेंगे 50,000 पे, टू 50,000 रुपए का टैक्स हमने पे किया। आसनसोल हमारे सवाल के अंदर लिखा था जिसकी WDV 20,000 थी, हमने उसे कितने का बेचा है? हमने उसे बेचा है जी 35,000 रुपए का। तो बेटे कितने का प्रॉफिट हो गया हमारे पास? प्रॉफिट हो गया रुपीज 15,000। ये वही 15,000 निकाल रखे हैं दोस्त हमने।
अच्छा आइए जी, इसके बाद चलते हैं आगे। Building was under construction is not subject to any depreciation. वो कह रहा है बिल्डिंग में डेप्रिसिएशन नहीं है, तो अच्छी बात है, बिल्डिंग में डेप्रिसिएशन नहीं है तो क्या करना है, कुछ नहीं है डेप्रिसिएशन। आइए अपने खातों को पैकअप कर दें, जितने भी खाते हैं उनको पैकअप कर दें। ध्यान से मेरे साथ देखना खाते कैसे पैकअप किए जाते हैं, सब बच्चे देखें। सबसे पहले तो इसी को पैकअप करता हूं, प्लांट को। प्लांट अकाउंट तो टैली हो सकता है, तो आइए जरा देखें प्लांट अकाउंट। कहां साहब नजदीक आइए। प्लांट में आएगा 7 lakh. Very good, Janakpuri district centre to bank 3,45,000, 3,45,000, ये टैली हो गया। प्रपोज्ड डिविडेंड, आप जानते हैं पिछला प्रपोज्ड डिविडेंड हमने पे कर दिया होगा। क्यों सर? ये हमारी एजम्पशन होती है कि कुछ नहीं लिखा तो पिछला डिविडेंड हमने पे कर दिया टू बैंक, और ये हमारे पास आ गया बाय P&L। ये हमने प्रपोज नया किया होगा 2 लाख रुपीस, ये हमने प्रपोज किया होगा रुपीस 2 लाख। टैक्सेशन की बात करते हैं, बाय P&L 80,000 हमने टैक्स प्रोवाइड किया होगा, 80,000 हमने टैक्स प्रोवाइड किया होगा। डिवेंचर्स हमने इश्यू किए होंगे बाय बैंक, डिवेंचर्स हमने इश्यू किए होंगे। कितने के डिवेंचर इश्यू किए होंगे? रुपीज 2 लैक्स। रिजर्व्स का भी चेंज करता हूं मैं, प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन की बात बाद में करता हूं। आइए देखें और कौन कौन से अकाउंट बचते हैं। लैंड एंड बिल्डिंग खानी चाहिए, लैंड एंड बिल्डिंग की बात करेंगे। लैंड एंड बिल्डिंग अकाउंट में जरा चेक करें और मुझे बताएं कि लैंड एंड बिल्डिंग में क्या घटना घटित हुई। 2 लाख रुपए का to bank, land and building to bank, ये हमने परचेज किया होगा। और इन्वेस्टमेंट्स के बारे में बताएं क्या किया होगा, टू बैंक कितने रुपए, रुपीज 1 लाख टू बैंक।
रुपीज 1 लाख। हमने ये सब तो कर दिया। अब साहब ऐसा है कि ये अकाउंट P&L appropriation का सबसे आखिरी में बनाना चाहिए, पैकअप करना चाहिए, क्योंकि इसमें कई चीजें आ सकती हैं, इसलिए इसे सबसे आखिरी में पैकअप करना चाहिए। ये धीरे धीरे आप लोग एक्सपीरियंस होते चले जाएंगे कि इसमें कई चीजें यहां पर से आ सकती हैं, इसलिए इस खाते को लास्ट में बनाना चाहिए। हाँ जी, नागपुर इनकम टैक्स में जो P&L डाला है वो प्रोविजन बनाई है। अब मुझे ये बताओ, रिजर्व हमारे पास बढ़ गए। अब ये बताइए रिजर्व बनाने का मतलब क्या हो गया? हमने P&L से 50,000 रुपए का रिजर्व बनाया होगा, बोलो सहमत हो कि नहीं हो? मैंने अपने पास 1,50,000 रुपए का मेरा पहले से रिजर्व था, मैंने 1,50,000 के रिजर्व को 2 लाख कर दिया, तो इसका मतलब ये हमने नया रिजर्व कितना बनाया होगा? हमने अपने पास नया रिजर्व बनाया होगा रुपीज 50,000। अच्छा, शेयर कैपिटल, एक बच्चा कह रहा है सर शेयर कैपिटल अकाउंट का क्या किया? शेयर कैपिटल अकाउंट टैली करा रहे हैं। गुवाहाटी कह रहे हैं जी शेयर कैपिटल, तो शेयर कैपिटल अकाउंट को हम टैली करा रहे हैं। करनाल में दो बच्चे बातें कर रहे हैं, करनाल नालायक, बातचीत बंद, जिन्होंने चेक शर्ट पहनी हुई है। हाय आइए मेरे साथ साथ, बाय बैंक 2 लाख, 2 लाख, खत्म बेटा खत्म। कैश फ्लो अपनी आखिरी सांसें ले रही है। इसके बाद आगे कैश फ्लो में कोई बात है ही नहीं, सिर्फ छोटे छोटे 2-3 बातें, बाकी सारा चैप्टर खत्म। भगवान कृष्ण का प्रसाद है आपको आज मिला है। हाँ, अब मेरे साथ साथ जरा फटाफट से यहां देखो। अब मैं इस अकाउंट को पूरा करूंगा, लेकिन साहब इसमें कई चीजें एप्रोप्रिएशन की हो सकती हैं। जो चीजें इधर आओ खान साहब, जितनी भी चीजें एप्रोप्रिएशन की होंगी इन खातों में वो सब इधर डालनी पड़ेंगी। मुझे जरा फटाफट से बताइए इनमें से कौन कौन सी चीज एप्रोप्रिएशन की है। ये रिजर्व बनाना, क्या ये हमारा एप्रोप्रिएशन है या हमारा खर्चा है? फटाफट से बताओ। ये 50,000 हमारा एप्रोप्रिएशन है या क्या चीज है? वेरी वेरी गुड जोधपुर। और गुवाहाटी कह रहे हैं प्रोविजन फॉर टैक्स, गलत कह रहे हैं गुवाहाटी, प्रोविजन फॉर टैक्स खर्चा होता है। ध्यान लें अच्छी तरह से, यहां रिजर्व आएंगे। सर हमें अगर लिस्ट मिल जाए कि कौन कौन सी चीजें ऐसी हैं जो एप्रोप्रिएशन है, मैंने कहा ये लो बेटे ये लो, आओ भाई आओ, ये है वो खाता जो हमने उस वक्त नहीं समझाया था, इसलिए नहीं समझाया था क्योंकि ये चीज यहां पर कवर हो रही है।
इसमें आता है general reserve, premium paid on preference share, interim dividend, capital redemption reserve, dividend, net profit. Taxation नहीं आता इसमें। कई नालायक समझते हैं टैक्स P&L appropriation के आइटम है, जी नहीं, इसमें टैक्स वैक्स नहीं होता है, ये सिर्फ बंटवारा है, ये सिर्फ बंटवारे का खाता है कि ये प्रॉफिट जो था हमने यहां यहां बांट के रख दिया। मुझे फटाफट से बताओ इसमें कौन कौन सी चीज का बंटवारा हो रहा है। क्या ये रिजर्व बंटवारा है? हाँ, टू जनरल रिजर्व। साहब जब तक खाते नहीं बनेंगे कैश फ्लो कैसे बनेगी? अगर आप चाहते हैं कैश फ्लो बनाना तो खातों को बनाना आना चाहिए। पानीपत कह रहे हैं सीडीटी का क्या होगा? सीडीटी होता तो उसको भी एप्रोप्रिएशन में डालते, इस सवाल में है नहीं है। धनबाद टैक्स रिफंड होगा तो इनकम में आ जाएगा, फ्लो इनकम में आ जाएगी। चेक करें क्या डिबेंचर्स में कोई P&L के आइटम है? नहीं है। ये बताएं क्या यहां कोई P&L के आइटम है? हाँ। अब ये बताओ ये खर्चा है कि एप्रोप्रिएशन? फटाफट से बताओ ये एक्सपेंस है कि एप्रोप्रिएशन? देखना ये है पहले कौन सा बच्चा आंसर देता है। Very good Bhopal, very good Jodhpur, Howrah, very good Guwahati, Indore, Meerut, Bilaspur, Ajmer, Panipat, Satyaniketan, Chandigarh, Rohtak, Laxminagar, Bikaner, Ghatkopar, Kota, Haridwar, Jabalpur, Cuttack. Very very good. अब मैं सबके नाम ना ले पाऊंगा। ये खर्चा है, ये नहीं आएगा यहां पर। प्रपोज्ड डिविडेंड में फिर P&L है, ये P&L कौन सा? साहब सारे P&L को चेक करना, जितने भी P&L लिखे हैं या तो वो एप्रोप्रिएशन के होंगे या वो एप्रोप्रिएशन के नहीं होंगे। बस मुझे फटाफट से बताते जाओ। और देखते हैं P&L में, ये आ गया 2 लाख, ये आ गया जी टू प्रपोज्ड डिविडेंड। इसका मतलब हमने कितना डिविडेंड प्रपोज किया? 2 लाख का डिविडेंड प्रपोज किया। कुछ नहीं बेटे, डबल एंट्री चल रही है। जब तक मैं अकाउंट नहीं बना लेता, ये खाता सबसे आखिरी बनाना चाहिए, जब तक मैं अकाउंट नहीं बना लेता तब तक मुझे आगे नहीं चलना है। तो मैंने कहा कैश फ्लो गई बाहर में, खाते बनाने सीखो, सारा काम तो खातों का है, खाते ठीक तो कैश फ्लो ठीक। आइए जी मेरे साथ साथ यहां तक हम पहुंच गए हैं। प्लांट्स, भाई प्लांट में एक डेप्रिसिएशन आ रही है, ये खर्चा है कि एप्रोप्रिएशन है? फटाफट से बताइए जरा, फटाफट से। घाटकोपर बेटे एप्रोप्रिएशन का मतलब होता है बंटवारा, जहां हम प्रॉफिट को बांटते हैं। घाटकोपर जैसे खीर बनाई मैंने, तो खीर बनाई किसमें? कुकर में बनाई। तो खीर बनाई कुकर में, कुकर प्रॉफिट एंड लॉस है, लेकिन कुकर में खिलाई नहीं मैंने किसी को, वहां तो बनती है, खिलाई किसमें मैंने? कटोरियों में डालकर, that is appropriation. तो प्रॉफिट निकालने तक को हम प्रॉफिट एंड लॉस बोलते हैं, उसके बाद की चीजों को हम लोग एप्रोप्रिएशन बोलते हैं। Bikaner extraordinary profit and loss में खर्चे में आता है, ठीक है। आइए मेरे साथ साथ नागपुर टैक्सेशन खर्चा है, लेकिन प्रपोज डिविडेंड एप्रोप्रिएशन की आइटम होती है। आइए मेरे साथ साथ अब जरा यहां पर चेक करते हैं कि मेरे पास डेप्रिसिएशन आपने का खर्चा है, प्रॉफिट ऑन सेल मेरे पास इनकम है, लैंड एंड बिल्डिंग में कुछ है नहीं, इन्वेस्टमेंट में कुछ है नहीं है। क्या मैं इस खाते को पैकअप कर सकता हूं? यस, अब मैं इसे पैकअप कर सकता हूं। मेरठ कह रहे हैं प्रोविजन फॉर टैक्सेशन। मेरठ बेटे, हम लोग कुछ बातों पर ना सहमति दे दे फटाफट से। अब होता क्या है, बचपन से मैडम ने बता दिया कि टैक्सेशन एप्रोप्रिएशन है, तो मैं आपको कहता हूं साहब आपने गलत पढ़ रखा है। टैक्सेशन हमेशा प्रॉफिट एंड लॉस की आइटम है, तो इसे स्वीकार कर लो क्योंकि इसके अंदर कोई दिक्कत की बात नहीं है। टैक्स एक खर्चा है, टैक्स हमारा बंटवारा नहीं है, टैक्स हमारा एक खर्चा है, और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो पीएटी होता है वो आपका नेट प्रॉफिट होता है। ठीक है बेटे मेरठ, हाँ वेरी गुड करनाल, वो कह रहे हैं सर हमको ये बात पता है। नागपुर कह रहे हैं प्रोविजन फॉर टैक्स क्या होती है, नालायक प्रोविजन फॉर टैक्स पे एडजस्टमेंट करा रखी है आपको, कह रहे हैं अब ये क्या होती है। आइए जी, अब मुझे बताओ नेट प्रॉफिट कितना निकल कर आएगा। By net profit, net profit कितना कितना आ जाएगा, जरा फटाफट से चेक करते हैं नेट प्रॉफिट कितना आ जाएगा। 2,90,000, very very good, net profit आ गया 2,90,000, जबकि धनबाद कह रहे हैं 2,15,000। धनबाद नालायक, चांटा लगाऊं सर, रहने दो, चलो छोड़ो। आओ बेटे आओ, बीकानेर जब बैड डेट रिकवर्ड आएंगे तो बात करेंगे। आसनसोल अभी चर्चा कर रहे हैं उसकी, शुरू कर दूं क्या? हाँ सर शुरू कर दो। पढ़ते जाओ लिखते जाओ, पढ़ते जाओ लिखते जाओ, रुकना आपका काम नहीं। भोपाल डिविडेंड बेटे बताओ, तो अपने पास जब प्रॉफिट कमाओगे तभी तो बांटोगे, तुम सैलरी अपने घर में लाओगे तभी तो अपने माता पिता को और छोटे भाई बहनों को दोगे। इसका मतलब सैलरी पहले कमाओगे तभी तो बात बनेगी। डिविडेंड क्या है? बंटवारा, शेयर होल्डर्स को प्रॉफिट का बंटवारा। तो पहले कंपनी कमाती है फिर बंटवारा कर देती है उसको। अच्छा हाँ, रतलाम बेटे प्रपोज्ड डिविडेंड, जितना पिछले साल का प्रपोज था वो हम एज्यूम करते हैं कि पिछले साल का डिविडेंड हमने पे कर दिया होगा। ये हमारी एक स्वाभाविक एजम्पशन है, इसलिए आपको ऐसे ही एज्यूम करना पड़ेगा। ठीक है रतलाम, आइए जी, बस चलते जाओ साहब। अब मैं लाल पेन से अपनी बातें बताऊंगा। ये देखो, ये लीजिए, घाटकोपर P&L account बेटे प्रेशर कुकर है, वहां प्रॉफिट कमाया जाता है, निकाला जाता है और एप्रोप्रिएशन में उसको बांटा जाता है कि ये प्रॉफिट यहां रख दो, ये प्रॉफिट वहां रख दो, ये उसका बंटवारा है। सब बच्चे यहां ध्यान देंगे।
बीडीसीडी कहीं नहीं, बीडीसीडी कहीं नहीं, क्योंकि ये कैश फ्लो नहीं है। और डबल एंट्री भी कहीं नहीं, डबल एंट्री भी कहीं नहीं, बीडीसीडी कहीं नहीं, डबल एंट्री कहीं नहीं। आज का नारा सारे बच्चे गाएंगे, बीडीसीडी कहीं नहीं, अब दूसरा नहीं, बीडीसीडी कहीं नहीं, डबल एंट्री कहीं नहीं। तुम खान कैमरा हिला रहे थे या मैं हिल रहा था? अच्छा मैं हिल रहा था, ठीक है, ये भी खत्म हो गया। बीडीसीडी कहीं नहीं, डबल एंट्री कहीं नहीं। ओ my God, क्योंकि ये कैश का फ्लो नहीं हो सकता। साहब जरा मेरे साथ साथ देखें, जिस चीज की आपने डबल एंट्री कर दी, क्या ट्रिपल एंट्री डाल दूं? जब आपने यहीं पर डबल एंट्री कर दी, जब यहीं पर डबल एंट्री हो गई तो मैं कैश अकाउंट में कैसे कर सकता हूं? हेंस हमारे पास सीधा सीधा सा काम है। आइए चलते जाएं। फिर उसके बाद सर ये नेट प्रॉफिट बच गया, ये आपने कहीं और लिखा नहीं, इसी को कहीं ना कहीं लिखना पड़ेगा, इसको ही लिखना पड़ेगा। जरा मुझे फटाफट से बताइए। लक्ष्मी नगर कह रहे हैं नेट प्रॉफिट तो 40,000 आया है। अरे गलत है लक्ष्मी नगर, 40,000 तो एक्रीशन हुई है, बड़ा है खाली। अगर लक्ष्मी नगर ये चीज ना होती तो 40 आता, फिर डिफरेंस अपने आप 40 आता, बट अब इनकी वजह से प्रॉफिट बदल गया है। ठीक है लक्ष्मी नगर, ठीक है सर। जरा मुझे फटाफट से बताएं, नेट प्रॉफिट 2,90,000 कहां जाएगा? ऑपरेटिंग में। यहां आ जाओ, नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। बेटे ये हमेशा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आता है, 2,90,000 नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 2,90,000। खान वो एक रिलायंस की एनुअल रिपोर्ट होगी, वो निकाल के ला दो, रिलायंस की होगी। हाँ जी, तो ये मैंने 2,90,000 वहां लिख दिया। खान इसको बड़े फ्रेम में डाल जाओ, वहां पर ना अलमारी के अंदर वो रखी है, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की एनुअल रिपोर्ट है नीले रंग की, वो ला दो। खान तुम फ्रेम संभालो। अच्छा, तो ये 2,90,000 मैंने वहां लिख दिया, ये 2,90,000 हो गया, तो ये 290 मैंने पोस्ट कर दिया है। चलते जाओ चलते जाओ चलते जाओ चलते जाओ, रुकना आपका काम नहीं। बीडीसीडी कहीं नहीं, डबल एंट्री कहीं नहीं, लेकिन साहब बैंक की दूसरी एंट्री तो कहीं होगी। अब बताओ फटाफट से बैंक की दूसरी एंट्री कहां होगी, जरा फटाफट से बताइए। दूसरी एंट्री, वेरी गुड हावड़ा, वो कह रहे हैं साहब इसकी दूसरी एंट्री होगी फाइनेंसिंग में, इश्यू ऑफ डिबेंचर्स। कितने रुपए आगे डिबेंचर्स? 2 लाख रुपए के डिबेंचर इश्यू हो गए।
आसनसोल बेटे यहां रिलायंस की ही पड़ी है, इसलिए रिलायंस, तुम रिलायंस को देख लो नालायक, रिलायंस को देखने से मना कर दे तो कमाल है। बच्चे भी ऐसे हैं, कह रहे रिलायंस नहीं देखना, बाकी सब देख सकते हैं। आइए आगे चलते हैं। Provision for taxation, BDCD कहीं नहीं। सर ये टैक्स पेड का क्या होगा बैंक में? जरा फटाफट से बताओ टैक्स पेड कहां जाएगा, फटाफट से बताएं टैक्स पेड किधर जाना चाहिए। टैक्स पेड जाएगा सबसे लास्ट आइटम में। टैक्स पेड, आपको ध्यान है मैंने आपसे कहा था टैक्स पेड को लास्ट आइटम बनाएंगे। Tax paid 50,000, this is your tax paid 50,000 rupees. अच्छा और आगे देखते हैं साहब, ये हमने प्रोविजन बनाई, प्रोविजन बनाई। अब ये बताइए, सिर्फ मेरे को ध्यान से सोच कर बताना, क्या जो प्रोविजन बनाई, अब मैं देखो रिलायंस की एनुअल रिपोर्ट आ गई, जो हमने प्रोविजन बनाई बेटे सिर्फ सोच के बताओ, क्या वो प्रोविजन हमने करंट ईयर के प्रॉफिट से बनाई होगी? बिल्कुल सर, करंट ईयर के प्रॉफिट से बनाई होगी। एक बार दिखा दो जरा, ये देखो बेटे, ये है cash flow from operating activity. ये कहां से स्टार्ट करते हैं? नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स से स्टार्ट करते हैं। इसमें कुछ एडजस्टमेंट्स करते हैं तो क्या निकालते हैं? Operating profit before working capital changes. फिर इसमें किस किस का, डेटर का, क्रेडिटर का, इन्वेंट्री का, इनका चेंज डालते हैं तो क्या निकलाता है? ये निकालते हैं अपने पास net profit cash generated from operations. फिर डालते हैं अपने पास टैक्सेस पेड, तो हमारे पास क्या निकलाता है? Net cash from operating activities. ये नहीं, ये है, बाकी वही है, सेल परचेज ऑफ फिक्स्ड, इसमें कोई भी झंझट नहीं है, बाकी सब कुछ वही है। सिर्फ अब ये बताओ रिलायंस ने कौन से मेथड से कैश फ्लो बना रखी है? डायरेक्ट मेथड से बना रखी है कि इनडायरेक्ट मेथड से बना रखी है? बताओ फटाफट से, कौन सा मेथड लगा रखा है? Very very good, indirect method से कैश फ्लो बना रखी है उन्होंने। क्यों इनडायरेक्ट से बना रखी है? क्योंकि कानून कहता है सभी लिस्टेड कंपनियों को अपने यहां पर कैश फ्लो इनडायरेक्ट मेथड से ही बनानी है, सिवाय इंश्योरेंस कंपनी। यही अगर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ की मेरे पास एनुअल रिपोर्ट होती तो डायरेक्ट मेथड से बना रखी होती। हमारे देश में सारी इंश्योरेंस कंपनियां डायरेक्ट मेथड से काम करती हैं और सेबी कहती है इनडायरेक्ट से काम करना है। और मेरे यंग चार्टर्ड अकाउंटेंट को दोनों मेथड आने चाहिए, चाहे वो डायरेक्ट है चाहे वो इनडायरेक्ट है। यहां पर मैंने अपने पास प्रॉफिट उठा रखा है 80,000 रुपए की प्रोविजन फॉर टैक्स। बेटे मुझे ये बताइए, ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था, मैं इसमें क्या कर दूं? Add provision made तो मैं अगर मान लीजिए खर्चा ना डालता तो ये है आपके पास 3,70,000 पीबीटी। पीबीटी यहां से रिलायंस वाले ने चालू किया है। रिलायंस वाले ने टैक्स को यहां जोड़ा नहीं, उसने यहां से अपनी छपाई करी शुरू। इसका मतलब ये कि हमें अपने पास प्रॉफिट बिफोर टैक्सेशन से अपनी चर्चा स्टार्ट करनी है। एनीवे हमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम तो डबल एंट्री का बेसिक नियम छोड़ने वाले नहीं है। आइए जरा मेरे साथ साथ। हाँ, इंदौर कह रहे हैं क्या लॉ को फॉलो करना जरूरी है? इंदौर बेटे घर जाते हुए लाल बत्ती पर रुकना मत, हरी बत्ती पर मत जाना, तुम लाल बत्ती से पार करना, पता चल जाएगा लॉ मैंडेटरी है कि नहीं है। Tax paid before tax, Amritsar बेटे टैक्स पेड तो लास्ट आइटम में आएगा। हम स्टार्ट करेंगे प्रॉफिट बिफोर टैक्स, जो हमारे पास प्रोविजन फॉर टैक्स थी उससे पहले निकालेंगे। आइए जरा मेरे साथ साथ इधर देखिए, प्रपोज्ड डिविडेंड्स माने डिविडेंड पेड, बीडीसीडी कहीं नहीं, डिविडेंड पेड 1 लाख। फटाफट से बताओ डिविडेंड पेड, डिविडेंड पेड कितना है? 1 लाख रुपए। This is your dividend paid. Financing activity, dividend paid. Plant की बात करते हैं, आइए जी प्लांट की बात करते हैं। प्लांट जो हमारे पास है, प्लांट का बीडी सीडी कहीं नहीं जाएगा। प्लांट की सेल हुई 35,000 रुपए की, लिखें sale of plant, sale of plant 35,000, sale of plant 35,000। जरा इस खाते को नजदीक से दिखाइए खान साहब, और नजदीक। अब सब बच्चे मुझे ये बताओ, बीडी सीडी लिख दिया, बैंक लिख दिया, एक ये भी बैंक है 345 जो कि परचेज है, ये भी लिखता हूं। अब मुझे आपने बाद में सोच के बताना है what will be done to the profit on sale, बाद में सोचेंगे। आओ यहां पर लिखते हैं purchase of plant, purchase of plant कितने रुपए का परचेज ऑफ प्लांट है? 3,45,000। अब मुझे ये बताओ प्रॉफिट ऑन सेल का क्या किया जाना चाहिए, फटाफट से बताओ। Very good Baroda, profit on sale का very good Lakshmi Nagar, Howrah, Mumbai, Thane. Cuttack गलत कह रहे हैं, कटक कह रहे हैं नो ट्रीटमेंट। कटक ध्यान से सोचो, क्या ये प्रॉफिट ऑन सेल, कटक वाले बच्चे ध्यान से बताएंगे। इधर दिखाओ कटक, इधर देखो, क्या इस प्रॉफिट में से क्या इस प्रॉफिट में प्रॉफिट ऑन सेल कटक जुड़ा हुआ है कि नहीं है? ये हमारा प्रॉफिट लॉस का प्रॉफिट होता है। क्या कटक इसमें से हमारे पास इस पीबीटी के अंदर ऑलरेडी प्रॉफिट ऑन सेल जुड़ा हुआ है या नहीं? कटक बताएंगे, कटक बता ही नहीं रहे, गायब हो गए कटक। चलो मान रहा हूं कि वो कह रहे हैं हां इसमें जुड़ा हुआ है। अगर जुड़ा है तो क्या करना पड़ेगा? लेस प्रॉफिट ऑन सेल, क्योंकि ये कोई और एक्टिविटी है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है, इसलिए मुझे उसको यहां से हटाना पड़ेगा। ये मैंने हटा दिया 15,000 रुपए। कटक नालायक, कटक कह रहे हैं सर इसमें जुड़ा हुआ नहीं है। अरे कटक भाई, ये प्रॉफिट है, ये पीएटी था, ये पीएटी है। क्या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में सारी चीजें प्रॉफिट की एडजस्टेड नहीं होती क्या? जब मैं कहता हूं पीएटी तो पीएटी में हर चीज एडजस्टेड होती है। अगर इसमें हर चीज एडजस्टेड थी तो अब उसे हटानी पड़ेगी। अब मेरे को एक बात बताइए, क्या इस प्रॉफिट के अंदर डेप्रिसिएशन घटी हुई है कि नहीं है? फटाफट से बताइए, क्या इसमें डेप्रिसिएशन घटी हुई है या नहीं है? बिल्कुल डेप्रिसिएशन घटी हुई है, क्योंकि साहब डेप्रिसिएशन घट जाती है। लेकिन बताओ क्या डेप्रिसिएशन से कोई रोकड़ा जेब से जाता है? क्या हम डेप्रिसिएशन लगाते हैं तो क्या हमारी जेब से कोई नकदी जाती है? नहीं जाती है। इसका मतलब ये हो गया कि मुझे क्या करना पड़ेगा? Add depreciation. बेटे जितनी चीजें यहां मिलेंगी, जितनी चीजें मिलेंगी, कहीं ना कहीं मुझे उनको एडजस्ट करना पड़ेगा। इसका मतलब जो आपने खाते बनाए हैं, अगर ये खाते मेरे को नहीं बनाने आते तो बेकार है, भूल जाओ कैश फ्लो। और अगर इसे बना सकते हैं तो प्रोसेसिंग हो सकती है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैंने कहा साहब हमारे पास डेप्रिसिएशन 125,000 वो ऑलरेडी इस प्रॉफिट से घटी हुई है, लेकिन किसी को पे नहीं करनी है, इसलिए मुझे वापस क्या करना पड़ेगा? ऐड करना पड़ेगा 125,000, 1,25,000। ये मैंने अपने पास यहां पर जोड़कर दिखा दिया। बेलापुर कह रहे हैं लेकिन सर आपने डेप्रिसिएशन को पीएनएल में नहीं डाला था। बेलापुर बेटे, मैंने प्रॉफिट लॉस कहां दिया आपको? इस सवाल में कहां दिख रहा है पीएनएल? इस प्रॉफिट एंड लॉस में डेप्रिसिएशन लगी हुई होगी, डेप्रिसिएशन लग चुकी थी। अगर डेप्रिसिएशन लग चुकी थी तो आपका प्रॉफिट पहले से घटा हुआ है। अगर प्रॉफिट आपका पहले से घटा हुआ है तो घटना नहीं चाहिए था, क्योंकि डेप्रिसिएशन से पैसा जाता नहीं है। जब वो जाता नहीं है डेप्रिसिएशन से तो आपको अल्टीमेटली ठीक करना पड़ेगा उसको। वो ठीक किया हमने, बोले चले बेलापुर आगे, चलो जरा आगे अगली आइटम देखते हैं। मैंने ये भी काम कर दिया। लैंड एंड बिल्डिंग पर आ जाइए। लैंड एंड बिल्डिंग में क्या करेंगे? हमने बैंक से क्या किया? परचेज किया इसको, तो लिखे फटाफट से परचेज।
of land and building, rupees 2 lakh outflow, rupees 2 lakh outflow. हमने 2 लाख रुपए दिए। मेरठ कह रहे हैं सर डेप्शन को आपने क्यों लिखा? मेरठ सुनो, ये देखो मेरठ आपने अपनी जो अजम्पशन ली थी पिछले सवाल में, आपको एक प्रॉफिट एंड लॉस दिया जाए, sale, cost of goods sold, GP, यहां मैं लिख दूं खर्चे और मैं लिख दूं डेप्रीसिएशन और मैं लिख दूं नेट प्रॉफिट। तो ध्यान से मेरठ मेरी बात सुनो, आप कहते हैं this is cash profit, यहीं से आपने चलना शुरू किया था मेरठ, याद है? आपने सोचा था कि यह प्रॉफिट अगर कैश हो तो, बेटे इसमें डेप्रीसिएशन घटी हुई है, ये तो कभी कैश में पे करनी नहीं पड़ेगी। जैसे सेल को हम ढूंढते थे कि इसमें डेटर का इफेक्ट ले लो, इसमें स्टॉक का इफेक्ट ले लो, इसमें अपना और इफेक्ट ले लो, ये तो निश्चित रूप में इसका इफेक्ट क्या होगा, it will always save your cash. ये आपका हमेशा कैश बचाएगी because you need not pay this amount. आपको कभी भी डेप्रिसिएशन को पे नहीं करना, तो आपका हमेशा नगद प्रॉफिट ज्यादा होगा। इसका मतलब डेप्रिसिएशन को आपको हमेशा ऐड करना पड़ेगा। चले बेटे मेरठ, डेप्रिसिएशन हमेशा आपको अपने पास ऐड करके ही दिखानी पड़ेगी। चलो भरतपुर कह रहे हैं क्या हम प्रपोज डिविडेंड को P&L में डालेंगे? बेटे भोपाल, इसमें प्रपोज डिविडेंड घटा ही नहीं हुआ तो डालेंगे क्यों? वो एप्रोप्रिएशन के आइटम है, इसीलिए तो जान लेना जरूरी है कि यहां तक की आइटम पता होनी चाहिए। This is only profit and loss account. आइए वापस चलते हैं अपने पास और देखते हैं, इधर देखते हैं। इन्वेस्टमेंट हमने परचेज की, इन्वेस्टमेंट हमने परचेज की, कितने की इन्वेस्टमेंट परचेज की? 1 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट परचेज की। आइए लिखें, purchase of investment rupees 1 lakh. Very good Ghatkopar. आओ आगे चले, शेयर कैपिटल नीचे आइए, शेयर कैपिटल 2 लाख रुपए। तो जरा फटाफट से देखते हैं, share capital, issue of share capital 2 lakh रुपए, इश्यू ऑफ शेयर कैपिटल। क्या मैंने अपनी सभी आइटम्स को कहीं ना कहीं पर डाल दिया है? हाँ जी, मैंने अपनी सभी आइटम्स को डाल दिया है। अब आप इसके अंदर आकर जरा अपना प्रॉफिट निकालें, ये क्या निकल आएगा? यह आएगा profits before working capital changes, profit before working capital changes.
लीजिए, profit before working capital changes हमारे पास आ गया, और ये कितना आता है? ये आ गया 3,70,000 माइनस 15,000 प्लस 125, 4,80,000। और अब आप मुझे उसके चेंजेस बताइए, जो जो उसके चेंजेस हैं वो चेंजेस बताइए। नंबर 1, सबसे पहले डेटर्स देखें, 7 लाख के डेटर्स थे, अब 5 लाख के डेटर्स रह गए हैं। भरतपुर बेटे प्रपोज्ड डिविडेंड को प्रॉफिट में ऐड कर दिया। ये देखो भरतपुर, दिखाओ, जब भरतपुर मैंने यहां प्रपोज्ड डिविडेंड लिखा तो इसके लिखने से मेरा प्रॉफिट अपने आप बढ़ गया। तो जब मेरे पास यहां प्रॉफिट आया तो ये पहले से बढ़ा हुआ आया, इसका मतलब दोबारा थोड़ा ना बढ़ाएंगे इसको, ठीक है। अजमेर, ये अजमेर मुझे बताइए, मैं जब अपना प्रॉफिट लॉस बनाता हूं तो मैंने अजमेर यहां लिख दी प्रोविजन फॉर टैक्सेशन, ठीक है अजमेर, और मैंने लिखा उसके बाद नेट प्रॉफिट। अजमेर क्या प्रोविजन फॉर टैक्सेशन कैश की पेमेंट होती है? कैश की मतलब टैक्स पेड होता है, प्रोविजन फॉर टैक्स थोड़ा ना होती है। इसका मतलब ये हमारे पास कैश के आइटम नहीं है। अगर ये भी कैश के, ऑल प्रोविजंस, आप जानते हैं प्रोविजंस कोई पेमेंट नहीं होती है, तो प्रोविजंस तो सिर्फ बनाई जाती है, इसलिए हमारे पास प्रोविजन भी सेव करती है कैश, ठीक है बेटे। आइए हम डेटर्स की बात कर रहे थे, तो डेटर्स की बात करेंगे और यहां पर लिखेंगे अपने पास, खाने धराओ, चेंज इन डेटर्स। डेटर्स हमारे पास क्या हुए थे? डेटर्स हमारे पास क्या हुए थे? कम हो गए थे। डेटर कम होंगे तो पैसा जेब में आएगा, डेटर्स से पैसा जेब में आएगा। Hence very good Karnal. आगे चलिए अगली आइटम, डेटर्स के बाद स्टॉक 2 लाख से 4 लाख हो गया। मुझे बताओ बेटे, स्टॉक बढ़ गया, स्टॉक बढ़ने से क्या होगा? फटाफट से बताओ। स्टॉक बढ़ेगा तो हमने खरीदा होगा, अब खरीदा होगा तो पैसे गए। चेंज इन स्टॉक 2 लाख रुपए, चेंज इन स्टॉक 2 लाख रुपए। इसके बाद cash in hand, cash at bank, नहीं सॉरी ये तो आएगा नहीं, क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स 820 के 7 लाख हो गए। बताओ जरा, क्रेडिटर्स कम हो गए, क्रेडिटर्स कम होने का मतलब क्या हुआ? क्रेडिटर्स को पैसे हमने पे कर दिए होंगे। Very very good.
Cash paid to creditors. Very good. Bhopal, Meerut, Poona, Mall Road, Pitampura, Sirsa, Chandigarh, Satyaniketan. आइए जी मेरे साथ साथ अमाउंट बताइए कितना हो गया अमाउंट? 1,20,000, 1,20,000। अब मुझे बताएं हमारे पास cash profits before tax, cash profits before tax. हाँ जी, डेटर्स मुंबई बोरीवली कह रहे हैं सर डेटर। बेटे डेटर हमारे पास घट गए। मुंबई बोरीवली डेटर घटने का मतलब क्या होगा? रुपया हमारे पास आया होगा। ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। आइए मेरे साथ साथ। अरे सर आहूजा सर आए हैं मेरे पास। सर ये टी शर्ट पहनने का 2 लाख इनाम मिलना चाहिए। ये छोटे बच्चे की टी शर्ट मैंने पहन रखी है, बताओ मैं तो मेरा शरीर सिकुड़ गया अंदर से। अब बताइए कैश पेड बिफोर टैक्सेशन कितना अमाउंट आना चाहिए? 4,80,000 माइनस 1,20,000। मैं सर सुन रहा हूं आपने, उन्होंने कहा है मोटा हो गया है इसलिए तेरे को टी शर्ट अब पूरी नहीं आ रही। चलो ठीक है जी, आइए जी अगली आइटम। अब मैं आपसे कह रहा हूं ये अमाउंट निकला है, अब बैलेंस निकालिए। बैलेंस कितना आ गया? 4 लाख नहीं 3,10,000, 3,10,000 रुपए। खत्म बेटा खत्म, 3,10,000। और इसको देख लेते हैं ये कितना आता है। ये आ गया हमारे पास, बाप रे बाप। टोटल बताओगे क्या? रोहतक बता रहे हैं, कह रहे हैं साहब इन्वेस्टिंग है 6,10,000 नेगेटिव, 6,10,000 नेगेटिव। और ये कितना हो गया? 2 2 4, 3 लाख पॉजिटिव, 3 लाख पॉजिटिव, 6,10,000 नेगेटिव। टोटल हो गया हमारे पास निल। ऐड कर दीजिए opening cash and cash equivalent जो कि कितने का है? 2 लाख। तो क्लोजिंग भी कितना आना चाहिए? 2 लाख। आज की क्लास बेटे यहीं तक, बाकी चर्चाएं होंगी आपके साथ परसों। परसों तक एंजॉय करें। Have a great day ahead. Thank you very much. We love you all. Bye bye. Thank you.